Hello dear student, good evening सभी को, वेरी गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सभी? और एक बार जल्दी से बता दो, ऑडिबल है सभी को, क्लियरली आवाज आ रही है? Good evening Alok, Abhishek, Shweta, Karan. चलिए तो स्टार्ट करें। तो फाइनली देखो डीसी मशीन जो है उसका कंप्लीट रिवीजन आपका हो चुका था और होप सो आप सभी लोगों ने क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिए होंगे और मैक्सिमम क्वेश्चन आपसे बन गए होंगे ना। आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वो है Induction Machine. ऑलरेडी मैंने कल की क्लास में आपको बोला था और कम से कम ध्यान रखना Induction Machine में से भी आपको four to five question total मिला के मिनिमम 25 क्वेश्चन आपको मशीन के अंदर पूछे जाएँगे। SSC JE के अंदर हो या आरआरबी JE के अंदर भी लगभग अराउंड 20 क्वेश्चन 25 क्वेश्चन आपको मशीन में से पूछे जाएँगे ना। चलिए तो शुरू करते हैं। तो अगर हम बात करें यहाँ पर Induction Machine के बारे में, तो देखो Induction Machine में हम दो टाइप का पढ़ेंगे। एक तो हमारे पास में थ्री फेज Induction Machine होगा और दूसरा हमारे पास में क्या होगा, सिंगल फेज है ना। थ्री फेज induction motor होगा एंड साथ में क्या होगा, सिंगल फेज जो है वो हमारे पास में आएगा induction motor. आज के सेशन में जो हम पढ़ेंगे वो कौन सा पढ़ेंगे, हम थ्री फेज induction motor के बारे में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो हमारे पास में क्या होगा, थ्री फेज induction motor जो है वो हम स्टार्ट करेंगे। तो एक बार जल्दी से बता दो, तैयार हो सभी? तैयार हैं? Induction Machine जो है उसमें क्योंकि थोड़े से फॉर्मूले ज्यादा होते हैं, न्यूमेरिकल्स यहाँ से फिक्स एक न्यूमेरिकल बनता ही बनता है और थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी बहुत सारे यहाँ से बनेंगे ना। चलिए तो अगर हम बात करें थ्री फेज induction motor में, पहला क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा कि सबसे जो मोस्ट वाइडली यूज्ड मोटर होती है वो कौन सी होती है, तो आपका आंसर होगा induction motor. ध्यान रखना प्रैक्टिकली हम induction motor को सबसे ज्यादा यूज करते हैं, बट क्यों यूज करते हैं उसका रीजन मैं नहीं, आप ही बताएँगे। जल्दी से बताओ induction motor को हम प्रैक्टिकली बहुत ज्यादा यूज क्यों करते हैं। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे पास में क्या होगा, ये जो सबसे ज्यादा यूज की जाती है, ध्यान रखना most widely used, most widely used motor, most widely used motor जो है वो हमारे पास में क्या रहेगी, induction motor. तो हम बात करने जा रहे हैं induction motor सबसे ज्यादा यूज की जाती है और क्यों यूज की जाती है, क्योंकि अगर हम बात करें इसका जो कंस्ट्रक्शन है वो बहुत सिंपल होता है, इसकी कॉस्ट है बहुत कम होती है, आर्मेचर रिएक्शन का इफेक्ट बहुत नेग्लिजिबल होता है और यहाँ पर मेंटेनेंस जो है वो हमारे पास में बहुत सिंपल होता है ना। अगर हम बात करें यहाँ पर मोस्ट वाइडली यूज्ड क्यों किया जाता है, तो हमारे पास में क्या होगा, मेंटेनेंस क्या होगा, ध्यान रखना मेंटेनेंस जो है वो हमारे पास में क्या होगा, सिंपल होगा। मेंटेनेंस क्या होगा हमारे पास में, सिंपल होगा। अगर हम बात करें कॉस्ट हमारे पास में क्या होगी, लो होगी। कंस्ट्रक्शन हमारे पास में क्या होगा, इजी कंस्ट्रक्शन होगा, इजी कंस्ट्रक्शन होगा। और नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नो आर्मेचर रिएक्शन इफेक्ट, यहां पर आर्मेचर रिएक्शन का जो इफेक्ट है वो नहीं होता है, नो आर्मेचर रिएक्शन इफेक्ट। ये हमारे पास में रीजन होंगे कि मोस्ट वाइडली यूज होने का ना। अगर हम बात करें यहाँ पर अगला पॉइंट आप मुझे बताएँगे, क्योंकि हम स्टार्ट करने वाले हैं थ्री फेज induction motor, और थ्री फेज induction motor आपको पूछा जाएगा कि इसका ऑपरेटिंग प्रिंसिपल क्या है, ये किस पर काम करती है, जल्दी से बताओ।
हाँ, इजी मेंटेनेंस करेक्ट आंसर है, सिंपल कंस्ट्रक्शन, ठीक है, बहुत सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, अगर थ्री फेज Induction Motor में तो इसका ऑपरेटिंग प्रिंसिपल क्या होता है, थ्री फेज Induction Motor किसके प्रिंसिपल पे काम करती है। तो ध्यान रखना, अगर हम बात करें यहाँ पर Induction Motor के अंदर तो ये हमारे पास में क्या होगा, स्टेटर होगा और ये हमारे पास में रोटर होगा, जिसमें स्टेटर पर अगर हम बात करें तो स्टेटर पर यहाँ पर थ्री फेज वाइंडिंग होगी, थ्री फेज वाइंडिंग होगी और रोटर पर भी क्या होगा, यहाँ पर थ्री फेज वाइंडिंग होगी। ये हमारे पास में क्या है, ये स्टेटर का डायग्राम है और ये हमारे पास में जो है वो रोटर का डायग्राम है। ये क्या है, रोटर का डायग्राम है। अगर हम बात करें यहाँ पर तो स्टेटर को आप क्या करोगे, यहाँ से थ्री फेज सप्लाई दोगे, यहाँ से आप थ्री फेज सप्लाई दोगे और वो सप्लाई कौन सी होगी ध्यान रखना, बैलेंस सप्लाई हम देते हैं और इनके बीच का वाइंडिंग के बीच का एंगल जो है वो कितना होना चाहिए, 120। बहुत बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि थ्री फेज Induction Motor में जो हमारे पास में वाइंडिंग होगी उनके बीच का एंगल कितना होगा, 120 डिग्री होगा। लेकिन ये 120 डिग्री किसके रेस्पेक्ट में होगा, विद रेस्पेक्ट टू टाइम या विद रेस्पेक्ट टू स्पेस। जल्दी से बताओ ये एंगल किसके रेस्पेक्ट में मैंने लिखा है, 120 डिग्री। हाँ, किस पर काम करती है थ्री फेज Induction Motor जो है वो ध्यान रखना रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड के प्रिंसिपल पे काम करती है। किस पर काम करेगी ध्यान रखना, इसका जो प्रिंसिपल होगा वो मैं यहां लिख देता हूं। इसका जो ऑपरेटिंग प्रिंसिपल होगा, इसका जो प्रिंसिपल होगा वो हमारे पास में रहेगा rotating magnetic field. Three phase induction motor जो है वो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड के प्रिंसिपल पर काम करती है। Rotating magnetic field, rotating magnetic field के प्रिंसिपल पर काम करेगी। तो एक तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है। तो ध्यान रखना मैंने क्या बोला, ये हमारे पास में थ्री फेज वाइंडिंग है, यहां से हम थ्री फेज सप्लाई देंगे, लेकिन ये जो वाइंडिंग का जो एंगल है वो विद रेस्पेक्ट टू स्पेस होगा और जो आप सप्लाई दोगे, सप्लाई आपके पास में इस तरह से होनी चाहिए कि V R is equal to V M sine omega T होना चाहिए और वी वाई इक्वल टू हमारे पास में क्या होना चाहिए, V M sine omega T minus one twenty degree हमारे पास में एंगल होना चाहिए और वी बी हमारे पास में क्या होगा, तो वो होगा V M sine omega T plus one twenty degree. मैंने क्या बोला, यहां पर हमारे पास में क्या होगा, जो थ्री फेज सप्लाई होगी, हम यहां से जो थ्री फेज सप्लाई देंगे उसका फेज सीक्वेंस आर, वाई और बी हमारे पास में होगा। अब सुनना, थ्री फेज Induction Motor का ऑपरेटिंग प्रिंसिपल क्या होता है कि थ्री फेज Induction Motor को जब आप सप्लाई देते हो थ्री फेज सप्लाई, जिसका एंगल डिफरेंस भी आपको दिख रहा होगा 120 डिग्री होना चाहिए विद रेस्पेक्ट टू टाइम के रेस्पेक्ट में, और जब आप वाइंडिंग को सप्लाई दोगे जिसका एंगल भी 120 होगा लेकिन ये 120 स्पेस के रेस्पेक्ट में होगा। अगर हम ऐसा करते हैं तो यहां पर एक रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है और वो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड हमेशा सिंक्रोनस स्पीड से रोटेट होता है। क्लियर? तो यहां पर पहला क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि वाइंडिंग का एंगल कितना होगा 120 स्पेस के रेस्पेक्ट में, सप्लाई का एंगल कितना होगा वो भी 120 होगा टाइम के रेस्पेक्ट में। यहां पर जो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड होगा उसकी स्पीड कितनी होगी, तो वो सिंक्रोनस स्पीड होगी और सिंक्रोनस स्पीड का फॉर्मूला याद कर लेना 120 एफ डिवाइड बाय पी हमारे पास में होती है ना।
तो मैंने क्या बोला, ये रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड क्या करेगा, इस रोटर को कट करेगा, उसकी वजह से रोटर में ईएमएफ आएगा, रोटर में करंट फ्लो होगा और current carrying conductor magnetic field में है तो टॉर्क लगेगा और उस टॉर्क की वजह से आपका रोटर जो है वो रोटेट होगा। और रोटेट कहां पर होता है तो वो ध्यान रखना, वो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड की सेम डायरेक्शन में रोटेट होता है बट एनआर स्पीड से। क्लियर? तो ये सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। फिर से मैं आपको बोल देता हूं कि 120 एंगल होना चाहिए वाइंडिंग के बीच का स्पेस के रेस्पेक्ट में। Rotating magnetic field synchronous speed से जाएगा, रोटर एनआर स्पीड से जाएगा, लेकिन रोटर रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड के कहां पर जाएगा, सेम डायरेक्शन में रोटेट होगा। तो यहां पर ये हमारे पास में क्या होगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो सबसे पहला अगर हम बात करें तो speed of rotating magnetic field क्या होगी, ध्यान रखना, speed of rotating magnetic field, RMF का मतलब होगा रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड, वो एनएस होगी। नेक्स्ट दूसरे पॉइंट पर अगर हम बात करें तो यहां पर वाइंडिंग के बीच का जो एंगल होगा, वाइंडिंग का जो एंगल होगा वो कितना होना चाहिए हमारे पास में, वाइंडिंग एंगल जो है वो कितना होना चाहिए हमारे पास में, 120 डिग्री होना चाहिए स्पेस के रेस्पेक्ट में। ध्यान रखना किसके रेस्पेक्ट में, स्पेस के रेस्पेक्ट में एंगल हमारे पास में 120 होना चाहिए। चलिए अगर मैं बात करूं, ये जो मैंने लिखा है speed of rotating magnetic field NS लिखी है, ये किसके रेस्पेक्ट में बताओ, विद रेस्पेक्ट टू स्टेटर है या विद रेस्पेक्ट टू रोटर है। चलिए जल्दी से बताएंगे, speed of stator rotating magnetic field है, पहला तो ध्यान रखना speed of stator rotating magnetic field है, लेकिन ये किसके रेस्पेक्ट में है, विद रेस्पेक्ट टू स्टेटर के रेस्पेक्ट में। ध्यान रखना किसके रेस्पेक्ट में है, स्टेटर के रेस्पेक्ट में। क्यों? क्योंकि मैं आपको बताता हूं सप्लाई में किसको दे रहा हूं, सप्लाई में स्टेटर को दे रहा हूं। ये हमारा पार्ट है स्टेटर का पार्ट है, ये हमारा पार्ट है रोटर का पार्ट है। हम सप्लाई स्टेटर को देंगे तो यहां पर जो मैग्नेटिक फील्ड है वो स्टेटर का ही होगा और किसके रेस्पेक्ट में, स्टेटर के रेस्पेक्ट में होगा ना। Clear? Daily practice definitely Sudhir, इसके बाद में जो है डेली प्रैक्टिस क्वेश्चन है वो भी आएंगे, लेकिन एक बार पहले कॉन्सेप्ट रिवीजन हो जाए उसके बाद में प्रैक्टिस सेशन है वो भी आएंगे, डेफिनेटली आएंगे ना। चलिए तो अगर हम बात करें यहाँ पर हमारे पास में क्या होगा, हम सप्लाई देंगे, फिर से मैं आपको बताता हूँ थ्री फेज सप्लाई देंगे, उसका एंगल 120 होना चाहिए, थ्री फेज वाइंडिंग को देंगे उसका एंगल भी 120 होना चाहिए। एक रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड आएगा, वो रोटर को कट करेगा, उसकी से रोटर में ईएमएफ आएगा, करंट आएगा और रोटर क्या होगा, रोटेट होगा रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड की सेम डायरेक्शन में। तो आप मुझे बता सकते हैं क्या इन दोनों के बीच की, ये रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड एनएस से जा रहा है, रोटर उधर एनआर से जा रहा है, दोनों के बीच की रिलेटिव स्पीड कितनी होगी, जल्दी से बताओ। अगर आपसे पूछ लिया जाए यहां पर, तो नेक्स्ट यहां पर पॉइंट लिख देना, रोटर रोटेट्स कहां पर करता है, ध्यान रखना, rotor rotates, rotates in the direction of, in the direction of rotating magnetic field, in the direction of rotating magnetic field, ध्यान रखना रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड के सेम डायरेक्शन में रोटेट होता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहां पर, अगला पॉइंट हमारे पास में क्या होगा, स्पेस मतलब ये जगह है ना, स्पेस मतलब क्या है, जगह है और कुछ नहीं है ना। स्पेस का मतलब क्या होगा, ये जगह जो मैं खड़ा हूं ये स्पेस है, तो स्पेस में हम वाइंडिंग यहां लगाएंगे, फिर यहां पर होगा, फिर यहां पर होगा, तो स्पेस के रेस्पेक्ट में बात कर रहा हूं, है ना। चलिए अगर हम बात करें यहां पर देखो तो ये हमारे पास में क्या है कि दोनों सेम डायरेक्शन में जा रही है ना, दोनों सेम डायरेक्शन में जब भी स्पीड होती है, जब भी मोशन होती है, तो स्पीड को आप माइनस करते हो। तो यहां पर रिलेटिव स्पीड कितनी होगी, अगर आपसे पूछ ले एग्जामिनर कि रिलेटिव स्पीड कितनी होगी, रिलेटिव स्पीड कितनी होगी, तो वो हमारे पास में आएगा N S minus N R, जिसको हम बोलते हैं एस एन एस, और इसका नाम क्या होता है ध्यान रखना, N S minus N R और एस एन एस, उसको हम बोलते हैं स्लिप स्पीड, इसको बोला जाता है ध्यान रखना स्लिप स्पीड। अगर कभी आपको स्लिप स्पीड के बारे में पूछ लिया जाए, स्लिप स्पीड के बारे में पूछे तो आप N S minus N R करके जो है आप आंसर बताओगे। ये नाम लिख देना, N S minus N R जो होता है या एस एन एस जो होता है उसको हम बोलते हैं स्लिप स्पीड, हम बोल के चलते हैं। और यहां से आप स्लिप की वैल्यू को फाइंड आउट करोगे तो स्लिप कितना आएगा, N S minus N R divide by N S. तो ये हमारे पास में स्लिप का फॉर्मूला है। जल्दी से बताओ ड्यूरिंग स्टार्टिंग, ड्यूरिंग स्टार्टिंग आपकी स्लिप कितनी होगी, ड्यूरिंग स्टार्टिंग जो है वो स्लिप कितनी होगी, जल्दी से एक बार रिप्लाई करो। अगर आपसे बोल दिया जाए जब आप मोटर को स्टार्ट करोगे ड्यूरिंग स्टार्टिंग, ड्यूरिंग स्टार्टिंग, तो ड्यूरिंग स्टार्टिंग में जो हमारी स्लिप होती है वो स्लिप कितनी होगी, ध्यान रखना one percent to five percent of slip होती है। कितनी होगी, वन परसेंट से लेकर ओनली फाइव परसेंट, वन परसेंट का मतलब होगा पॉइंट जीरो वन से लेकर कहां तक, पॉइंट जीरो फाइव के बीच में हमारी स्लिप होगी। और ये जो ये ड्यूरिंग स्टार्टिंग की बात नहीं कर रहा हूं, ये रनिंग पर है ना, सॉरी ड्यूरिंग स्टार्टिंग में तो आप लिखो एनआर कितना होगा, जीरो होगा, और स्लिप कितनी होगी, वन होगी। रनिंग कंडीशन पर बात करते हैं ना, जो मैंने लिखा था इससे पहले वो रनिंग कंडीशन पर हमारी स्लिप होगी, और रनिंग कंडीशन की जो स्लिप है वो होगी वन परसेंट टू कहां पर, फाइव परसेंट, और वन परसेंट मतलब कितना होगा, पॉइंट जीरो वन से लेकर कहां तक होगी, पॉइंट जीरो फाइव तक होगी, और ये कहां पर होगी, रनिंग कंडीशन पर। अच्छा आप मुझे बताओ क्या आपकी इंडक्शन मोटर का रोटर जो है वो सिंक्रोनस स्पीड पर रोटेट हो सकता है? जल्दी से बताओ क्या आपकी इंडक्शन मोटर सिंक्रोनस स्पीड पर रोटेट हो सकती है क्या? जल्दी से एक बार रिप्लाई करेंगे। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि क्या इंडक्शन मोटर सिंक्रोनस स्पीड पर रोटेट हो सकती है क्या, तो ध्यान <coughs> तो ध्यान रखना आपकी इंडक्शन मोटर कभी भी सिंक्रोनस स्पीड पर रोटेट नहीं हो सकती है। ये इंडक्शन मोटर सिंक्रोनस स्पीड पर नहीं जा सकती। क्यों? क्योंकि अगर दोनों ही सेम स्पीड पर हुई, देखो ये भी इधर जा रहा है और ये भी इधर, दोनों सेम स्पीड से जा रहे हैं, तो कोई फ्लक्स कटिंग एक्शन नहीं होगा, कोई ईएमएफ नहीं होगा, कोई करंट नहीं होगा और कोई टॉर्क नहीं लगेगा। तो ये कभी भी सिंक्रोनस स्पीड पर रोटेट नहीं हो सकती है। इसीलिए इंडक्शन मोटर को असिंक्रोनस मोटर भी बोला जाता है। क्या बोला मैंने? इंडक्शन मोटर कभी भी सिंक्रोनस स्पीड पर रोटेट नहीं हो सकती है, इसीलिए ध्यान रखना यहां पर हम क्या बोलेंगे, also called induction motor, also called induction motor, also called also called asynchronous motor. ध्यान रखना, अगर आपको कभी भी पूछ लिया जाए कि असिंक्रोनस मोटर की बात करें हो कभी भी, अगर क्वेश्चन में कभी आपसे बोल दिया जाए कि असिंक्रोनस मोटर में ये आंसर बताओ, तो असिंक्रोनस मोटर मतलब क्या होगा आपके पास में, Induction Motor की बात कर रहा है। सिंक्रोनस मोटर अलग होगी जो हम बाद में जाकर पढ़ेंगे, लेकिन इसको असिंक्रोनस मोटर बोलते हैं। अच्छा आप मुझे बताओ Induction Motor को और क्या बोला जाता है? Induction Motor को और क्या बोला जाता है? एक तो असिंक्रोनस मोटर बोलते हैं, और क्या बोलते हैं, और क्या बोल के चलते हैं, तो ध्यान रखना रोटेटिंग ट्रांसफार्मर भी बोला जाता है ना। तो यहां पर एक और पॉइंट लिख देना, also called, also called rotating transformer, rotating transformer भी बोला जाता है इसको, रोटेटिंग ट्रांसफार्मर भी हम इसको बोल के चलते हैं। नेक्स्ट, इन एट सिंक्रोनस स्पीड पर क्या होगा ध्यान रखना, at synchronous speed, at synchronous speed अगर हम रोटेट करवाएं तो no EMF, no EMF comma no current, no current and no torque will produced, and no torque, कोई टॉर्क प्रोड्यूस नहीं होगा, कोई भी टॉर्क हमारे पास में प्रोड्यूस नहीं होगा। अगर हम कहां पर रोटेट करवाते हैं, सिंक्रोनस स्पीड पर रोटेट करवाते हैं तब की बात कर रहा हूं, क्लियर। तो ये सारे पॉइंट आपको एग्जामिनर पूछेगा। और एक और क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा कि ये जो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है, ये जो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है, इसका रिजल्टेंट मैग्नीट्यूड, रिजल्टेंट फ्लक्स का मैग्नीट्यूड कितना होगा ना। आपसे एग्जामिनर पूछेगा मैग्नीट्यूड ऑफ रिजल्टेंट फ्लक्स, जल्दी से बताओ मैग्नीट्यूड ऑफ, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि मैग्नीट्यूड ऑफ रिजल्टेंट फ्लक्स जो है वो कितना होगा, रिजल्टेंट फ्लक्स कितना होगा, अगर आपको ये एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ ले तो क्या आंसर आएगा। चलिए, Induction Machine कितने दिन चलेगा बेटा? दो दिन चलेगा। दो दिन में अपन पूरा रिवीजन कर लेंगे ना, दो दिन हम जो है पूरा रिवीजन कर लेंगे। अच्छा गौतम बोल रहे हैं सर अब पता चला है कि हम मोटर पढ़ रहे हैं। अच्छा मुझे ऐसा पता लगा, ऐसा लग रहा था कि इससे पहले कि मैं आपको कहीं हिस्ट्री ज्योग्राफी पढ़ा रहा हूँ, यहाँ पर अकबर बाबर की कहानी वहानी चल रही है कि अकबर जो है वो क्या क्या काम किए थे, ऐसा तो मैंने बोला नहीं, मैंने मशीन की ही बात कर रहा था ना। चलिए, तो अगर हम बात करें यहाँ पर तो हमारे पास में क्या होगा, ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। इसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट आएगा हमारे पास में मैग्नीट्यूड ऑफ रिजल्टेंट फ्लक्स जो होगा वो कितना होगा, वो होगा हमारे पास में three by two times of phi M. इसी को हम लिखते हैं one point five times of phi M, one point five times of phi M हमारे पास में रहेगा। करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट, इसके बाद में अगर हम बात करें अगले पॉइंट पर तो आपको एग्जामिनर ये पूछेगा कि इफेक्ट ऑफ स्लिप कितना होगा, इफेक्ट ऑफ स्लिप जो है वो कितना होगा, इफेक्ट ऑफ स्लिप कितना होगा। चलिए जल्दी से बताओ स्लिप का इफेक्ट कितना होगा। आपसे बोलेगा रोटर फ्रीक्वेंसी पर क्या इफेक्ट होगा, रोटर ईएमएफ पर क्या इफेक्ट होगा, रोटर रिएक्टेंस पर क्या इफेक्ट होगा और रोटर रेजिस्टेंस पर क्या इफेक्ट होगा, ये आपसे पूछेगा एग्जामिनर। जल्दी से बताओ effect of slip rotor frequency पर क्या होगा, जल्दी से बताओ।
चलिए बहुत सही। गौतम ध्यान कहाँ है? हाँ गौतम यार ध्यान रखो यार, मशीन ही चल रहा है ना, मशीन चल रहा है बेकायदा, है ना। बाकी अपन पढ़ेंगे आगे जाकर, हिस्ट्री ज्योग्राफी भी पढ़ेंगे। अच्छा थोड़ा लेट हो गए थे, कोई दिक्कत नहीं। चलिए तो अगर हम बात करें यहाँ पर इफेक्ट ऑफ स्लिप की, अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो रोटर फ्रीक्वेंसी है वो स्लिप टाइम्स हो जाती है, ध्यान रखना। रोटर की फ्रीक्वेंसी स्लिप टाइम्स होती है, स्टेटर फ्रीक्वेंसी। रोटर का जो ईएमएफ है वो भी क्या होता है, स्लिप टाइम्स हो जाता है। रोटर का जो रिएक्टेंस है वो भी क्या हो जाता है, स्लिप टाइम्स हो जाता है। और रोटर का रेजिस्टेंस जो है वो हमारे पास में नो चेंज रहता है, ध्यान रखना। यहां पर जो है वो नो चेंज आएगा, स्लिप का रोटर रेजिस्टेंस पर कोई भी इफेक्ट नहीं होता है। बाकी सारी वैल्यू देखो क्या याद करने की जरूरत ही नहीं है सर, ये भी स्लिप टाइम्स, ये भी स्लिप टाइम्स, ये भी स्लिप टाइम, तो सारे स्लिप टाइम्स होंगे, सिर्फ ओनली क्या होगा, रोटर का रेजिस्टेंस है वो आपका नो चेंज रहेगा। तो स्लिप की वजह से रोटर के रेजिस्टेंस पर कोई भी चेंजेस नहीं आएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें, अगले पॉइंट पर हम बात करें तो हम यहां पर Induction Motor के अंदर हम कंस्ट्रक्शन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट होगा हमारे पास में कंस्ट्रक्शन। चलिए अगर हम बात करें कंस्ट्रक्शन पर, तो हम सिंक्रोनस मोटर के अंदर हम दो, सॉरी Induction Motor के अंदर हम दो टाइप के रोटर यूज करते हैं। पहला रोटर जो होगा वो हमारे पास में होगा, <coughs> पहला जो रोटर होगा वो हमारे पास में क्या होगा, स्क्वायरल केज रोटर होगा। पहला रोटर क्या होगा, squirrel cage rotor, squirrel cage rotor. और दूसरा जो रोटर होगा वो हमारे पास में होगा स्लिप रिंग रोटर। चलिए जल्दी से बताएंगे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं आपसे पूछ रहा हूं, आपको आंसर बताना है। स्क्वायरल केज रोटर का जो कंस्ट्रक्शन है वो कुछ इस तरह का होगा। स्क्वायरल केज रोटर का जो कंस्ट्रक्शन है वो कुछ इस तरह का होगा। और यहां पर अगर हम बात करें इसमें ध्यान रखना, तो यहां पर स्लोट्स होंगे। इन स्लोट्स के अंदर जो है हम यहां पर सॉलिड बार जो है वो प्लेस करेंगे। इन स्लोट्स में हम यहां पर जो है वो सॉलिड बार हम प्लेस करेंगे। और ये सॉलिड बार आपको दिख रहा होगा, थोड़ा सा स्क्यूइंग कुछ दिख रहा होगा आपको, इस तरह का कंस्ट्रक्शन होता है ना। पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट आप मुझे बताओ, क्या इसके अंदर कोई वाइंडिंग होती है? Why rotor resistance not change? Amrit बेटा वाई की बात बस नहीं कर सकता मैं ना, वाई पर चला जाऊंगा तो फिर एग्जाम तक सिलेक्शन मशीन ही खत्म नहीं होगा ना, तो हम वाई तक नहीं जाएंगे, बस याद रखेंगे कि रोटर रेजिस्टेंस पर कोई भी चेंजेस नहीं होता है। बाकी वाई की बात मैं क्लास में बहुत करता हूं ना, हर एक चीज में अपन वाई जरूर लगाते हैं, ऐसा क्यों किया मैंने, बट हम यहां नहीं करेंगे। हम यहां पर क्या बात करेंगे कि ऐसा होता है और ऐसा पूछेगा तो ऐसा आंसर हमें लगाना है। अगर आपसे पूछे कि स्लिप का क्या रोटर रेजिस्टेंस पर कोई इफेक्ट होता है, आप लगा देना नो चेंज। विश्वास रखना मेरे ऊपर, आपको मार्क्स मिल जाएगा, आपका क्वेश्चन जो है सही हो जाएगा, है ना। चलिए अगर हम बात करें, ध्यान रखना इसके अंदर स्क्वायरल केज रोटर में कोई भी वाइंडिंग नहीं होती। पहली चीज ध्यान रखना, यहां का इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, फर्स्ट पॉइंट होगा no winding, no winding and no terminal. यहां पर कोई भी वाइंडिंग नहीं होगी, कोई भी टर्मिनल नहीं होंगे। यहां पर ओनली क्या होगी ध्यान रखना, ये सॉलिड बार होगी। ये जो सॉलिड बार होगी, जल्दी से बताओ किस मटेरियल की बनाते हैं हम, सॉलिड बार जो है वो किस मटेरियल की हम बनाते हैं, चलिए बोस खान सर बोल रहे हैं कि सर स्क्यूइंग क्यों होता है? मैंने बोला क्या, क्यों, कैसे, कब, उसकी बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे एग्जाम में क्या पूछेगा और आंसर क्या लगाना है ना, क्योंकि ये रिवीजन क्लासेस है, ठीक है, रिवीजन क्लासेस है। चलिए अगर हम बात करें यहां पर हमारे पास में जो है, अगर हम बात करें यहां पर कोई वाइंडिंग नहीं होती, कोई टर्मिनल नहीं होते हैं। दूसरा यहां पर सॉलिड बार होती है, वो किसकी बनी होती है, वो कॉपर एंड एल्यूमिनियम की बनी होती है। जल्दी से बताओ, अगर मैं बात करूं लार्ज रेटिंग मशीन में किसकी बनाते हैं हम, जल्दी से बताओ। अगर आपसे बोल दिया जाए कि लार्ज रेटिंग मशीन है, लार्ज रेटिंग मशीन में सॉलिड बार किसकी बनी होती है, आपसे पूछेगा एग्जामिनर स्मॉल रेटिंग मशीन में सॉलिड बार किसकी बनी होती है, तो क्या आंसर आएगा जल्दी से बताओ। मोटर, क्या लिख दो मोटर किसकी बनाते हैं, लार्ज रेटिंग में कॉपर की बनी होती है। करेक्ट आंसर है कि सर लार्ज रेटिंग में कॉपर बनाते हैं, स्मॉल रेटिंग में हम एल्यूमिनियम की बनाते हैं। नेक्स्ट अगला पॉइंट हमारे पास में क्या होगा कि ये जो आपको दिख रहा है यहां पर बार आपकी स्क्यूड होती हैं या फिर स्लोट्स यहां पर थोड़े से स्क्यू होते हैं ना। स्क्यू का मतलब थोड़ा सा बेंड दिख रहा होगा, देखो टेढ़ी जा रही लाइन है ना। जल्दी से बताओ यहां पर सॉलिड बार आपके पास में स्क्यू होती है या फिर स्लोट्स यहां पर स्क्यू होते हैं। ये रोटर की बात कर रहा हूं ना, ये हमारे पास में स्क्वायरल केज रोटर है। चलिए तो आंसर क्या आएगा हमारे पास में, यहां पर स्लोट्स स्क्यू होते हैं, बार स्क्यू नहीं होते हैं ना। तो यहां पर मैंने क्या बोला, स्लोट्स यहां पर जो भी होंगे वो सारे क्या होंगे, स्क्यूड होंगे, स्क्यूड हमारे पास में होंगे। और स्क्यूइंग हम क्यों करते हैं इसका आंसर आप ही बताएंगे। आपने नाम सुना होगा कोगिंग और क्रॉलिंग, कुछ नाम सुना होगा। तो कोगिंग के इफेक्ट को मिनिमाइज करने के लिए हम यहां पर क्या करते हैं, स्क्यूइंग करते हैं। तो स्क्यूइंग क्यों करते हैं, तो ध्यान रखना स्क्यूइंग क्यों करते हैं। अगर हम बात करें कि स्क्यूइंग क्यों किया जाता है तो वो हमारे पास में होगा to minimise cogging effect, to minimise cogging, cogging effect, to minimise cogging effect. Next, next अगर हम बात करें इसके बाद में अगले पॉइंट पर, नेक्स्ट पॉइंट क्या होगा हमारे पास में, इसको आप कहां यूज करोगे, हाई टॉर्क एप्लीकेशन में या लो टॉर्क एप्लीकेशन के अंदर। जल्दी से बताओ इस रोटर को, किसको बताओ, स्क्वायरल केज रोटर को कहां पर यूज किया जाता है, लो टॉर्क एप्लीकेशन के अंदर या फिर हाई टॉर्क एप्लीकेशन के अंदर। तो क्या आंसर रहने वाला है जल्दी से बताओ। To avoid cogging effect, correct answer है, करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट जल्दी से बताओ इसको कहां यूज करते हैं, तो इस टाइप की मोटर को यूज किया जाता है, इस टाइप के रोटर को यूज किया जाता है लो टॉर्क एप्लीकेशन के अंदर। हाई टॉर्क में हम इसको यूज नहीं कर सकते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट क्या होगा हमारे पास में, नेक्स्ट पॉइंट होगा used in, used in low torque application. Low torque application में हम इसे यूज करते हैं, लो टॉर्क एप्लीकेशन में हम इसे यूज करते हैं।
नेक्स्ट, इसके बाद में एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट, क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये जो स्क्वायरल केज रोटर है, ये जो स्क्वायरल केज रोटर है, इस स्क्वायरल केज रोटर में जितने स्लॉट्स होंगे और उधर स्टेटर में भी स्लॉट्स होते हैं ना, तो कभी भी आपके पास में रोटर के जो स्लॉट्स हैं वो स्टेटर के जो स्लॉट्स हैं उसके बराबर नहीं होने चाहिए और कभी भी इंटीग्रल मल्टीपल में भी नहीं होने चाहिए ना। तो यहां पर आप पॉइंट लिखेंगे इसके अंदर, number of, number of rotor slots, rotor slots क्या होना चाहिए हमारे पास में, not equal to stator slots होने चाहिए, not equal to stator slots होने चाहिए और एंड ब्रैकेट में लिख देना नॉट इन इंटीग्रल मल्टीपल। ऐसा क्यों, जल्दी से बताएंगे आंसर इसका रीजन। इंटीग्रल मल्टीपल में भी नहीं होने चाहिए, ऐसा क्यों, एक बार जल्दी से रिप्लाई करेंगे। ऐसा क्यों कि हम क्यों नहीं करते कि यहां पर नंबर ऑफ स्लॉट्स जो होंगे रोटर में वो number of <coughs> number of stator slots के बराबर नहीं हो सकते और ना ही इंटीग्रल मल्टीपल में होंगे। रीजन बताएंगे सभी क्यों, reason. Definitely Priyam sir pole equal होने चाहिए, करेक्ट आंसर है। रोटर के अंदर जो पोल है और स्टेटर के अंदर पोल है वो बराबर होने चाहिए, बट ये बराबर नहीं होने चाहिए। रीजन क्या होगा, टू मिनिमाइज कॉगिंग इफेक्ट। ध्यान रखना इसका रीजन क्या होगा, to minimise, minimise cogging effect, minimise cogging effect. Cogging effect को मिनिमाइज करने के लिए हम ऐसा नहीं करते हैं। कॉगिंग अब हमारे पास में बहुत बार परेशान कर रहा है, तो कॉगिंग होता क्या मैं आपको बताता हूं। कॉगिंग हमारे पास में क्या होता है, नंबर ऑफ स्टेटर और रोटर टीथ के बीच में एक मैग्नेटिक लॉकिंग की कंडीशन होती है ना। ये हमारे पास में कॉगिंग क्या होता है, कॉगिंग हमारे पास में क्या होता है, the tendency of magnetic locking. क्या आंसर होगा हमारे पास में, tendency of magnetic locking between stator and rotor teeth. Magnetic locking, magnetic locking between stator, between stator and rotor teeth, stator and rotor teeth. अच्छा ठीक है, आप सभी को ये भी पता होगा, आप सभी को ये भी पता होगा कि आप सभी लोगों ने फॉर्म फिल कर दिया है, किस किस ने फॉर्म फिल कर दिया है, क्योंकि अभी मैं देख रहा हूं पिछले तीन चार दिन में बहुत सारे स्टूडेंट के मेरे पास में मैसेज आ गए हैं कि सर अब जो आप फॉर्म फिलिंग का स्टेटस आप चेक कर रहे होंगे, आप अपना फॉर्म डाउनलोड कर रहे होंगे तो कहीं फोटो आपका सही नहीं आ रहा होगा। कोई बोल रहा है कि सर मैंने फोटो में ये मिस्टेक कर दी है, देखो पीछे इस तरह का दिखाई दे रहा है, क्या मेरा फॉर्म रिजेक्ट तो नहीं हो जाएगा। लास्ट ईयर भी कम से कम मैं बताता हूँ इलेक्ट्रिकल में पंद्रह से बीस स्टूडेंट के मेरे पास मैसेज आए थे कि सर हमारा फॉर्म रिजेक्ट हो गया। और रिजेक्ट कहां पर, छोटी छोटी गलती की वजह से ना, सिर्फ छोटी छोटी मिस्टेक की वजह से। तो उसके लिए एक सेशन मैंने रखा है रा-, अभी रात को ही दस बजे, जैसे अपनी क्लास स्टार्ट खत्म होगी और उसके जस्ट बाद में दस बजे एक सेशन रखा है कि अगर आपने ये मिस्टेक की है तो हो सकता है कि उनकी वजह से आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाए। किन किन चीजों का ध्यान रखना है फॉर्म फिलिंग के टाइम पर, वो सारे पॉइंट मैं आपको बताने वाला हूं, क्योंकि आपने बहुत बार बोला था कि सर एक इस तरह का एक वीडियो बना दीजिए, क्योंकि अभी आपको पता है कि आप उस फॉर्म में अगर आपने फिल कर भी दिया है, मान लो कुछ मिस्टेक हो भी गई है, तो आप उसमें करेक्शन कर सकते हैं। किस दिन करेक्शन कर सकते हैं, कैसे करेक्शन का प्रोसेस रहेगा, किस तरीके से आप प्रोसेस कर सकते हो करेक्शन के लिए, वो भी मैं आज के सेशन में बताने वाला हूं। अगर आपने फॉर्म फिलिंग की है और वो मिस्टेक की है तो रात को दस बजे अगर आप फ्री हैं, अगर आप जानना चाहते हैं अगर आप अपना एक साल बचाना चाहते हैं, क्योंकि देखो जब आप क्या करोगे फॉर्म फिलिंग में है ना, पता है क्या है, फॉर्म फिलिंग में करेक्शन के भी पैसे हैं, ठीक है। अगर आप वो पैसा तो लगेगा लगेगा, आप कुछ नहीं कर सकते अगर आपने गलती कर दी है तो, तो वो चीजों का ध्यान रखेंगे, अपन बात करेंगे वो दस बजे वाले सेशन के अंदर, है ना। चलिए अगर हम बात करें यहाँ पर अगले पॉइंट पर हम आते हैं, अगले पॉइंट पर हम आते हैं। नेक्स्ट होगा हमारे पास में स्लिप रिंग रोटर। चलिए जल्दी से बताओ स्लिप रिंग रोटर की अगर मैं बात करूं तो स्लिप रिंग रोटर में, स्लिप रिंग रोटर की अगर हम बात करें तो स्लिप रिंग रोटर का जो डायग्राम्स होता है वो कुछ इस तरह का होता है। पहला क्वेश्चन आपसे पूछेगा स्लिप रिंग रोटर की जो रोटर वाइंडिंग होती है वो वाइंडिंग किसमें होती है, स्टार में या डेल्टा में, जल्दी से बताओ। यहां पर ये जो स्लिप रिंग रोटर है, यहां पर स्लिप रिंग क्यों बोलते हैं, क्योंकि यहां पर ध्यान रखना हम तीन स्लिप रिंग्स हम यूज करते हैं, इसके अंदर हम तीन स्लिप रिंग्स हम यूज करते हैं, तीन स्लिप रिंग्स हम यूज करते हैं, इसलिए इसको स्लिप रिंग रोटर हम बोलते हैं। यहां पर ध्यान रखना यहां की जो वाइंडिंग्स होगी वो एसेंशियली किसमें होगी, ध्यान रखना स्टार के अंदर। ध्यान रखना रोटर वाइंडिंग की बात कर रहा हूं मैं, स्टेटर वाइंडिंग की बात नहीं कर रहा हूं, है ना। वो सभी भी रात वाले सेशन में बात करेंगे ना, रात वाले सेशन में बात करेंगे नॉन टेक के रिगार्डिंग सब कुछ मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। चलिए अभी पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। तो यहाँ पर जो वाइंडिंग्स होनी चाहिए ध्यान रखना एसेंशियली किसमें होगी, स्टार में। ध्यान रखना रोटर वाइंडिंग की बात कर रहा हूं मैं, फिर से मैं स्टेटर वाइंडिंग की बात नहीं कर रहा हूं। स्टेटर वाइंडिंग में भी स्टार इन डेल्टा किसी में भी हो सकती है, लेकिन रोटर वाइंडिंग मस्ट इसी में होनी चाहिए। और यहां पर हम बाहर से रेजिस्टेंस लगा सकते हैं, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस, ये होगा आर एक्सटर्नल, ये होगा आर एक्सटर्नल। तो इस तरह का कंस्ट्रक्शन होता है हमारे पास में किसका बताओ, स्लिप रिंग रोटर का। तो स्लिप रिंग रोटर में पहला क्वेश्चन होगा हमारे पास में रोटर वाइंडिंग जो होगी वो किसमें होगी, ध्यान रखना रोटर वाइंडिंग जो है वो हमारे पास में स्टार के अंदर होगी। दूसरा अगर मैं बात करूं इसको हम यूज करते हैं कहां पर, हाई टॉर्क एप्लीकेशन में। कहां यूज करते हैं, हाई टॉर्क एप्लीकेशन में इसे यूज किया जाता है। हाई टॉर्क एप्लीकेशन में, जिसे आप बोल सकते हो ट्रेन बोल सकते हो, होइस्ट बोल सकते हो, लिफ्ट आप बोल सकते हो, इसमें आप इसको यूज कर सकते हो ना, ट्रेन, होइस्ट, लिफ्ट। नेक्स्ट, इसके बाद में अगर हम बात करें अगले पॉइंट पर, तो यहां पर ध्यान रखना इसमें कॉगिंग और क्रॉलिंग का इफेक्ट जो है वो कम होता है। आपको एग्जामिनर पूछेगा कि बताओ किसमें कॉगिंग और क्रॉलिंग का इफेक्ट कम होता है, तो स्क्वायर स्लिप रिंग रोटर में कॉगिंग एंड क्रॉलिंग का इफेक्ट है वो कम होता है। तो यहां पर लिख देना कॉगिंग एंड क्रॉलिंग इफेक्ट क्या होगा, कॉगिंग एंड क्रॉलिंग इफेक्ट जो है वो हमारे पास में क्या होगा, मिनिमम होगा। क्रॉलिंग इफेक्ट जो है वो क्या होगा, मिनिमम रहेगा किसके अंदर, किसके अंदर, तो हमारे पास में स्लिप रिंग induction motor के अंदर। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं, यहां पर एग्जामिनर आपको ये सारी चीजें पूछ सकता है। हाई टॉर्क में यूज करेंगे इसको, रोटर वाइंडिंग स्टार में होनी चाहिए, कॉगिंग क्रॉलिंग का इफेक्ट यहां पर नहीं आएगा इस चीज के अंदर। तो ये सारे पॉइंट आपको याद रखने हैं। ये हमारे पास में क्या है ध्यान रखना, stator sorry two types of हमारे पास में रोटर होंगे या दो टाइप की induction motor होगी, स्क्वायरल केज induction motor और स्लिप रिंग induction motor. जल्दी से बताओ ये सारे पॉइंट क्लियर है थ्योरेटिकली, तो थ्योरेटिकल सारे पॉइंट क्लियर है सभी को, जल्दी से एक बार बताएंगे।
अच्छा कोई बोल रहा है मेरे मेरी राइटिंग डॉक्टर जैसी है क्या? डॉक्टर जैसी राइटिंग तो नहीं यार, थोड़ी बहुत तो ठीक ठाक है। अच्छा बताओ, लिख रहा हूँ जो समझ में आ जा रहा है, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? मेरे अकॉर्डिंग तो यार सब कुछ अलग अलग लिख रहा हूँ, एक एक वर्ड समझ में आ जाना चाहिए आपको। डॉक्टर जैसे राइटिंग लगे तो बता देना, है ना, वैसे मैं पूरी कोशिश करूंगा। क्लियर है? चलिए अगर हम बात करें नेक्स्ट, अगले पॉइंट पर हम बढ़ते हैं और अगला पॉइंट हमारे पास में क्या होगा, यहां पर एग्जामिनर ये पूछता है कि हमारे पास में स्टार्टिंग टॉर्क क्या होता है, रनिंग टॉर्क क्या होता है, उसके फुल लोड टॉर्क जिसको हम बोल के चलते हैं। तो यहां पर हम बात करेंगे दो टाइप के टॉर्क के बारे में। पहले मैं बात कर रहा हूं स्टार्टिंग टॉर्क के बारे में, ध्यान रखना, पहले मैं बात कर रहा हूं स्टार्टिंग टॉर्क के बारे में, स्टार्टिंग टॉर्क। और दूसरा अगर हम बात करें तो नेक्स्ट होगा हमारे पास में रनिंग टॉर्क के बारे में, नेक्स्ट होगा रनिंग टॉर्क, रनिंग टॉर्क के बारे में। तो यहां पर अगर हम बात करें स्टार्टिंग टॉर्क और रनिंग टॉर्क की, स्टार्टिंग टॉर्क और रनिंग टॉर्क की, तो सबसे पहले यहां पर आपको फॉर्मूले कुछ याद रखने पड़ेंगे ना, कुछ फॉर्मूले आपको याद रखने पड़ेंगे। स्टार्टिंग टॉर्क का जो फॉर्मूला होता है, चलिए आपको एक काम करते हैं, हम एक ही टाइप के फॉर्मूले याद रखेंगे, only full load torque. Running torque को हम क्या बोलते हैं, फुल लोड टॉर्क। और फुल लोड टॉर्क का फॉर्मूला होता है three into sixty divide by two pi N S into क्या होगा, S into E two square into R two upon root of R two square plus slip times of X two का क्या होगा, स्क्वायर। अगर आपको ये फॉर्मूला याद है, ये फॉर्मूला किसका ध्यान रखना, ये हमारे पास में है रनिंग टॉर्क का। और मैंने अभी आपको बोला था ड्यूरिंग स्टार्टिंग में स्लिप की वैल्यू वन होती है। आप एक काम कीजिए, यहां पर वन कर दीजिए और यहां पर वन कर दो, तो हमारे पास में स्टार्टिंग टॉर्क का फॉर्मूला होगा three into sixty divide by two pi N S, two pi N S into क्या होगा, E two square into R two divide में हमारे पास में होगा R two square plus X two square. तो ये हमारे पास में होगा स्टार्टिंग टॉर्क। तो कुछ नहीं करना है, सिर्फ यहां स्लिप वन कर दो और यहां पर स्लिप वन कर दो, दोनों फॉर्मूले हो गए। तो इस तरीके से आप रिलेट करके याद कर सकते हो। अब आपसे पूछेगा examiner condition for, condition for maximum, condition for maximum torque, maximum. अब आप स्टार्टिंग टॉर्क भी बोल सकते हो या रनिंग टॉर्क भी बोल सकते हो। चलिए जल्दी से बताओ, यहां पर की अगर मैं बात करूं स्टार्टिंग टॉर्क की तो क्या कंडीशन होगी, चलिए जल्दी से बताओ। अगर हम बात करें यहां पर स्टार्टिंग टॉर्क के लिए तो ध्यान रखना आपको याद रखने का तरीका क्या है। कंडीशन फॉर मैक्सिमम टॉर्क, अगर वो स्टार्टिंग टॉर्क की बात करें तो आप इसको इसके बराबर कर देना, रनिंग टॉर्क की बात करें तो आप इसको इसके बराबर कर देना। क्या बोला मैंने, इसको इसके बराबर करना है, मतलब रोटर रेजिस्टेंस जो है अगर रोटर रिएक्टेंस के बराबर है तो आपका स्टार्टिंग टॉर्क मैक्सिमम होगा। अगर आपका रोटर रेजिस्टेंस जो है वो slip times of rotor reactance के बराबर है तो आपका रनिंग टॉर्क या फुल लोड टॉर्क जो है वो मैक्सिमम होगा। तो दोनों इस तरीके से आप रिलेट करके आप याद कर सकते हैं। दो फॉर्मूले हो गए आपके पास में, फर्स्ट एंड सेकंड। थर्ड आपसे पूछा जाएगा बताओ मैक्सिमम टॉर्क की वैल्यू कितनी होगी।
मैक्सिमम टॉर्क की वैल्यू कितनी होती है? तो मैक्सिमम टॉर्क की वैल्यू दोनों ही केस में बात कर रहा हूं, मैक्सिमम टॉर्क जो है दोनों ही केस में सेम ही होता है, three into sixty divide by two pi N S, और यहां पर बचेगा only E two square divide by two X two. यहां पर भी इधर भी क्या होगा आपके पास में सेम होगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछेगा फोर्थ, ये लास्ट टाइम भी पूछा था, पावर फैक्टर कहां पर at maximum torque condition, power factor at कहां पर मैक्सिमम टॉर्क कंडीशन पर, जल्दी से बताओ पावर फैक्टर कितना होगा। इधर भी आंसर आपका सेम ही आएगा, जल्दी से बताएंगे यहां पर इसका आंसर क्या होगा। आपसे पूछेगा मैक्सिमम टॉर्क की कंडीशन पर पावर फैक्टर कितना होगा, क्या आंसर होगा? मैक्सिमम टॉर्क की कंडीशन पर पावर फैक्टर कितना होगा? तो ध्यान रखना पावर फैक्टर जो है वो हमारे पास में आता है वन बाई रूट टू। कैसे आया ये मत पूछना, बस ओनली ये कैसे आया ये मत पूछना, बस ये ध्यान रखना one by root two lagging होता है। इधर भी हमारे पास में one by root two lagging ही होगा। तो देखो आपको सिर्फ एक फॉर्मूला ये पता है, मैंने क्या बोला ये फॉर्मूला पता है तो ये लिख दोगे स्टार्टिंग में स्लिप की वैल्यू वन करके, और अगर आपके पास में दोनों फॉर्मूले हो गए तो R2 को x2 के बराबर कर दो मैक्सिमम स्टार्टिंग टॉर्क की कंडीशन, R2 SX2 के बराबर कर दो मैक्सिमम टॉर्क की कंडीशन, और ये हमारे पास में मैक्सिमम टॉर्क हमारे पास में आएगा। अगर आप रोटर रेजिस्टेंस को चेंज करोगे तो मैक्सिमम टॉर्क पर ध्यान रखना कोई भी इफेक्ट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि देख सकते हो रोटर रेजिस्टेंस का यहां पर कोई भी पॉइंट है ही नहीं, R2 expression में ही नहीं है, तो यहां पर मैक्सिमम टॉर्क ध्यान रखना रोटर रेजिस्टेंस पर डिपेंड नहीं करता है। जल्दी से बताओ याद कर लोगे इस तरीके से, एक बार रिप्लाई करो यार सभी। तो यहां पर मैं लिख सकता हूं T max does not depends on, does not depend on, does not depends on, depend on कहां पर ध्यान रखना रोटर रेजिस्टेंस, रोटर रेजिस्टेंस पर डिपेंड नहीं करता है। मैक्सिमम जो हमारे पास में मैक्सिमम टॉर्क है वो रोटर रेजिस्टेंस पर डिपेंड नहीं करता है, इस चीज का ध्यान रखना इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत बार एग्जाम्स के अंदर पूछा गया है। क्लियर है यहां तक सारी चीजें? चलिए बढ़ते हैं हम आगे नेक्स्ट पॉइंट पर, और नेक्स्ट पॉइंट क्या होगा तो यहां पर टॉर्क स्लिप कैरेक्टरिस्टिक्स ध्यान रखना, टॉर्क वर्सेस स्लिप की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो इंपॉर्टेंट है। टॉर्क वर्सेस स्लिप की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है अगर हम बात करें तो वो इस तरह की होगी। यहां पर अगर हम बात करें टॉर्क वर्सेस स्लिप की कैरेक्टरिस्टिक्स तो ये हमारे पास में टॉर्क वर्सेस स्लिप की कैरेक्टरिस्टिक्स होगी किसमें, induction motor के अंदर। यहां पर वाई एक्सिस पर होगा टॉर्क, यहां पर स्लिप होगी अप्रोक्सीमेटली जीरो, यहां पर स्लिप हमारे पास में होगी वन, मतलब स्लिप इस डायरेक्शन में क्या होगी, बढ़ेगी, और इस डायरेक्शन में स्लिप की वैल्यू जो है वो क्या होगी हमारे पास में, सॉरी स्पीड की वैल्यू इस डायरेक्शन में क्या होगी, बढ़ेगी। ये हमारे पास में क्या है, ये क्या है, ये वो स्लिप है जिस पर मैक्सिमम टॉर्क आएगा। अच्छा ठीक है, जल्दी से बताओ इसकी वैल्यू कितनी होती है। जो हमारे पास में जिस स्लिप पर मैक्सिमम टॉर्क आता है, जिस स्लिप पर मैक्सिमम टॉर्क आता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, जल्दी से बताओ। क्लियर?
अच्छा बताओ मशीन टिप्स पे याद है कि नहीं, मशीन टिप्स पे याद हुआ है कि नहीं हुआ है? ऐसे ही पावर सिस्टम भी आपको टिप्स पर याद है, बस वो पावर सिस्टम बहुत बड़ा है, चैप्टर बहुत सारे हैं, वो कॉन्फिडेंस नहीं आता, लेकिन जब पावर सिस्टम का क्रैश कोर्स आएगा तो वो भी आपको सारी चीजें टिप्स पर याद होगी, है ना। चलिए, तो यहाँ पर ये वैल्यू कितनी होती है, ये होगा हमारे पास में एस एम जो है वो होगा R two divide by X two. ध्यान रखना, जिस स्लिप पर मैक्सिमम टॉर्क आता है, जिस स्लिप पर मैक्सिमम टॉर्क आएगा, ये ध्यान रखना, ये पॉइंट हमारे पास में है मैक्सिमम टॉर्क। मैक्सिमम टॉर्क को ही हम एक और नाम से बोलते हैं ब्रेकडाउन टॉर्क। क्या बोलते हैं हम इसको? ब्रेकडाउन टॉर्क। इसी को हम एक और नाम से बोलते हैं पुल आउट टॉर्क। क्या बोलते हैं हम इसको? पुल आउट टॉर्क भी हम इसको बोल के चलते हैं। ये सारे नाम मैक्सिमम टॉर्क के ही होंगे ना। तो अगर मैं बात करूं मैक्सिमम टॉर्क जो है उसी को breakdown torque, pull out torque ये भी बोला जाता है। लेकिन ध्यान रखना मैंने क्या बोला, मैक्सिमम टॉर्क जो है वो रोटर रेजिस्टेंस पर डिपेंड नहीं करता है, लेकिन जिस स्लिप पर मैक्सिमम टॉर्क आता है वो रोटर रेजिस्टेंस पर डिपेंड करती है। मतलब अगर मान लो ये कैरेक्टरिस्टिक्स R2 के लिए हैं तो जब आप रोटर रेजिस्टेंस बढ़ाओगे, रोटर रेजिस्टेंस जब आप बढ़ाओगे तो देखो ये R2 बढ़ेगा तो SM बढ़ेगा और स्लिप बढ़ेगी तो इस डायरेक्शन में बढ़ेगी, तो ये हमारे पास में आ जाएगा SM डैश। ये किसके लिए होगा? अदर रेजिस्टेंस R2 डैश के लिए। तो रेजिस्टेंस बढ़ाने पर SM तो हमारे पास में बढ़ेगा, लेकिन मैक्सिमम टॉर्क हमारे पास में कांस्टेंट रहेगा। क्लियर? तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा। अब एग्जाम में क्वेश्चन क्या पूछेगा, अगर आपको ये पता है, ध्यान रखना, पावर सिस्टम आप ही पढ़ाएँगे डेफिनेटली आयुष, पावर सिस्टम में ही पढ़ाऊँगा, है ना। चलिए, तो अगर हम बात करें यहाँ पर, तो मैंने क्या बोला, ये मैक्सिमम टॉर्क है, और अगर हम बात करें और अगर हम रेजिस्टेंस बढ़ाएँगे तो ये कैरेक्टरिस्टिक्स आएगी, और रेजिस्टेंस बढ़ाएँगे तो हमारे पास में इस तरह से कैरेक्टरिस्टिक्स आती है ना। ये रेजिस्टेंस इंक्रीज करने के साथ साथ में ये हमारी कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो आती जाएगी। अब इसको देखकर मुझे क्या पता लग रहा है, पहला important point, maximum torque rotor resistance पर डिपेंड नहीं करता है। पहला पॉइंट क्या होगा ध्यान रखना, टी मैक्स जो है does not depends on, does not depend on, does not depends on, does not depends on कहां पर ध्यान रखना, R2 पर। नेक्स्ट अगला पॉइंट आप मुझे बताएँगे, नेक्स्ट पॉइंट क्या होगा, अगर आप रोटर रेजिस्टेंस को इंक्रीज करोगे तो जल्दी से बताओ स्टार्टिंग टॉर्क पर क्या इंपैक्ट होगा। टी स्टार्टिंग का मतलब क्या है, स्टार्टिंग टॉर्क। जल्दी से बताओ स्टार्टिंग टॉर्क पर क्या इंपैक्ट हो रहा है, स्टार्टिंग टॉर्क पर क्या इंपैक्ट होगा, चलिए जल्दी से बताओ। अगर आपसे बोल दिया जाए कि स्टार्टिंग टॉर्क पर जो है वो क्या इंपैक्ट होगा, स्टार्टिंग टॉर्क पर क्या इंपैक्ट होगा, मैक्सिमम टॉर्क तो R2 पर डिपेंड नहीं करता है, करेक्ट आंसर है। आप मुझे बताओ ये जो स्टार्टिंग टॉर्क है, ये हमारा स्टार्टिंग टॉर्क है, ये देखो स्टार्टिंग टॉर्क है, इसकी मैं बात कर रहा हूं, स्टार्टिंग टॉर्क जो है उस पर क्या इंपैक्ट होगा, क्या आंसर आएगा, इंक्रीज होगा, डिक्रीज होगा, या फिर क्या होगा, इंक्रीज, डिक्रीज। देखो यहाँ पर पहले स्टार्टिंग टॉर्क ये था, जब रोटर रेजिस्टेंस ये था, जब रोटर रेजिस्टेंस बढ़ा तो कर्व ऊपर शिफ्ट हुआ, स्टार्टिंग टॉर्क देखो बढ़ा, फिर रोटर रेजिस्टेंस बढ़ा, स्टार्टिंग टॉर्क वहाँ तक गया, फिर रोटर रेजिस्टेंस बढ़ा, स्टार्टिंग टॉर्क यहाँ पर, यहाँ पर आ गया। मतलब क्या हुआ, पहले स्टार्टिंग टॉर्क ये था, फिर ये था, फिर वहाँ पर गया, फिर वापस नीचे आ गया। इसका मतलब क्या हुआ बताओ, स्टार्टिंग टॉर्क पहले बढ़ रहा है और बाद में कम हो रहा है। तो ध्यान रखना आंसर क्या होगा, आपको पहला ऑप्शन दिया जाएगा इंक्रीज, दूसरा ऑप्शन होगा डिक्रीज, तीसरा ऑप्शन होगा first increase and then decrease. तो ये करेक्ट आंसर होगा आपके पास में। तो अगर हम बात करें कि R2 इंक्रीज करेंगे तो स्टार्टिंग टॉर्क क्या होगा, ध्यान रखना टी स्टार्टिंग जो है वो फर्स्ट हमारे पास में क्या होगा, फर्स्ट हमारे पास में इंक्रीज होगा एंड देन हमारे पास में क्या होगा, डिक्रीज होगा। इस चीज का ध्यान रखना। अगर हम रोटर रेजिस्टेंस को बढ़ाएँगे तो मैंने क्या बोला, रोटर रेजिस्टेंस को बढ़ाएँगे तो एसएम की वैल्यू जो है, एसएम क्या है, वो स्लिप है जिस पर मैक्सिमम टॉर्क आएगा। एसएम क्या है, वो स्लिप है जिस पर मैक्सिमम टॉर्क आएगा। तो R2 जब आप बढ़ाओगे तो हमारे पास में एसएम है वो भी क्या होगा, बढ़ेगा। <coughs> R2 जब आप बढ़ाओगे तो जिस स्लिप पर मैक्सिमम टॉर्क आएगा वो स्लिप हमारे पास में क्या होगी, बढ़ेगी। नेक्स्ट अगर हम बात करें अगले इंपॉर्टेंट पॉइंट पर, तो यहाँ पर ये जो पार्ट है, ये देखो स्लिप जीरो है। जब आप जीरो स्लिप में देखोगे तो ये कैरेक्टरिस्टिक्स आपको क्या दिख रही है बताओ। आपको एग्जामिनर क्वेश्चन ये पूछेगा कि लो स्लिप रीजन, क्योंकि स्लिप यहाँ जीरो के आसपास है, तो लो स्लिप रीजन में टॉर्क स्लिप कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं। ऑप्शन दिया जाएगा circle, ellipse, parabola, straight line, क्या होता है जल्दी से बताओ। Low slip region approximately zero यहाँ है ना, बताएँगे आंसर। आपसे एग्जामिनर पूछेगा लो स्लिप रीजन में टॉर्क वर्सेस स्लिप की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो क्या होगी, तो ध्यान रखना लो स्लिप रीजन में टॉर्क वर्सेस स्लिप की कैरेक्टरिस्टिक्स स्ट्रेट लाइन होती है। क्या होती है हमारे पास में, स्ट्रेट लाइन होगी। तो नेक्स्ट अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या होगा, अगला नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखेंगे, लो स्लिप रीजन में क्या होगा, low slip region, low slip region में क्या होगा हमारे पास में, टॉर्क वर्सेस स्लिप की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, स्लिप कैरेक्टरिस्टिक्स है वो हमारे पास में क्या होगी, लीनियर होगी। वो हमारे पास में क्या होगी, <coughs> लीनियर होगी। मतलब टॉर्क जो है वो प्रोपोर्शनल टू स्लिप होगा। लेकिन अगर हम यही बात करें हाई स्लिप रीजन में, अगर हम यही बात करें हाई स्लिप रीजन के अंदर, तो हाई स्लिप रीजन में हमारी जो कैरेक्टरिस्टिक्स होगी, टॉर्क जो है स्लिप के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा, और इसका आंसर होता है रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, है ना। क्या होगा, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। रेक्टेंगुलर हाइपरबोला जो है वो हमारे पास में आंसर आएगा। रेक्टेंगुलर हाइपरबोला जो है वो हमारे पास में आंसर आएगा। नेक्स्ट, इसके बाद में अब हम अगले पॉइंट पर बढ़ते हैं, क्योंकि एग्जामिनर यहाँ से ध्यान रखना बहुत सारे क्वेश्चन पूछता है ना। जल्दी से बताओ, ये वाला पार्ट जो है आपको एग्जामिनर बोल देगा यहाँ पर डॉटेड लाइन करके इस एरिया को शेडेड एरिया कर देगा, आपसे पूछेगा बताओ ये वाला एरिया स्टेबल है या अनस्टेबल है। जल्दी से बताओ, मैं यहाँ से यहाँ तक की बात कर रहा हूँ, ये स्टेबल रीजन है या अनस्टेबल रीजन है?
स्टेबल है या फिर अनस्टेबल है, जल्दी से बताओ। यहां से लेकर यहां तक की बात करें तो देख सकते हो यहां पर जब आपका लोड बढ़ रहा है तो टॉर्क बढ़ रहा है। टॉर्क, अगर आपका मोटर अपना टॉर्क बढ़ा रही है तो वो स्टेबल तरीके से काम कर रही है। यहां पर आते से ही मोटर आकर स्टॉप हो गई। स्टॉप होने का मतलब हम काम करवाना चाहते हैं और मोटर स्टॉप हो गई तो वो अनस्टेबल रीजन होगा ना। तो यहां पर क्या होगा, ये मोटर, ये हमारे पास में जो रीजन होगा वो स्टेबल रीजन होगा। ये ध्यान रखना, ये जो रीजन होता है वो स्टेबल रीजन होता है और ये वाला जो रीजन होता है वो हमारे पास में क्या होगा, अनस्टेबल रीजन होगा, अनस्टेबल रीजन होगा। लेकिन अभी मैंने आपको बताया था कि induction motor जो ऑपरेट करती है, induction motor सिर्फ लो स्लिप रीजन में ही काम करती है, वन परसेंट से फाइव परसेंट। ध्यान रखना ये जो इतना रीजन है, कितना बताओ, ध्यान रखना इतना सा रीजन है, ये होता है induction motor का ऑपरेटिंग रीजन। ये क्या होता है, induction motor का ऑपरेटिंग रीजन हमारे पास में है, जहां पर induction motor ऑपरेट होना पसंद करती है वन परसेंट टू फाइव परसेंट, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में लिखाया था। तो जल्दी से बताओ, क्या मैं सब बोल सकता हूं कि induction motor का जो ऑपरेटिंग रीजन है वो स्टेबल रीजन है? <coughs> जल्दी से बताओ, क्या मैं ऐसा बोल सकते हैं कि all the operating region is a stable region? क्या आंसर होगा बताओ, यस और नो? जल्दी से बताओ, क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि induction motor का जितना भी ऑपरेटिंग रीजन है वो स्टेबल रीजन में आ रहा है? डेफिनेटली आ रहा है। लेकिन हम ऐसा नहीं बोल सकते कि जितना स्टेबल है वो सारा ऑपरेटिंग है, नहीं, ऑपरेटिंग इतना सा है, स्टेबल ज्यादा है, तो स्टेबल ऑपरेटिंग नहीं है, बट ऑपरेटिंग रीजन सारा का सारा वो स्टेबल रीजन है। तो अगला पॉइंट क्या आएगा हमारे पास में, नेक्स्ट पॉइंट होगा हमारे पास में all the stable region, all the operating region is a stable region. Next point लिखना, all operating region, all operating region, all operating region is a stable region, is a stable region, is a stable region, is a stable region. Next अगर मैं बात करूं, इसका जो उल्टा है कन्वर्स है वो ट्रू नहीं होगा, इसका जो कन्वर्स है वो उल्टा है वो ट्रू नहीं होगा। तो ये सारे क्वेश्चन आपको एग्जामिनर जो है वो एग्जाम के अंदर पूछेगा। जल्दी से बताओ, ये सारे पॉइंट क्लियर हैं टॉर्क स्लिप कैरेक्टरिस्टिक से रिलेटेड जो एग्जामिनर आपको एग्जाम में पूछ सकता है, ये सारे क्वेश्चन होंगे, ध्यान रखना ये सारे क्वेश्चन होंगे जो एग्जामिनर एग्जाम में पूछेगा। जल्दी से बताओ, एक बार ये बताओ कि मजा आ रहा है नहीं आ रहा है रिवीजन में? अगर मजा आ रहा है तो फिर मोहल्ले में हल्ला नहीं हो रहा है यार, मुझे ऐसा लग रहा है कि इस बार मोहल्ले में हल्ला वल्ला नहीं किया है ना। अगर आपको मजा आ रहा है तो भैया मोहल्ले में हल्ला होना चाहिए, सभी को पता लगना चाहिए, ढोल नगारे बजने चाहिए कि भाई मशीन का रिवीजन हो रहा है ना। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग उस तरह से हो गए बायस कि वो नाइट में बैठकर ही बस कस्में खाएंगे दोस्ती यारी की कि भाई तेरे लिए जान दे देगा, है ना।
तो अगर भाई तेरे लिए जान दे देगा, रात में बैठकर जो कस्में खाते हो ना, वो कस्में अभी खाओ। भाई को भी बताओ, है ना, भाई को बताओ सभी अपने दोस्तों को, यारों को कि भाई रिवीजन हो रहा है ना, रिवीजन हो रहा है, तो दो ऐसा नहीं होना चाहिए कि दोस्त दोस्त ना रहा। ऐसी कंडीशन मुझे लग रही है कि अब दोस्त दोस्त ना रहा वाली कंडीशन होगी कि भैया दोस्त का सिलेक्शन हो गया मेरा नहीं हुआ तो क्या होगा, वो वाली चीज नहीं होनी चाहिए ना। मोहल्ले में हल्ला होना चाहिए, बताओ दोस्तों को यार सभी को कि भाई रिवीजन करना है दस दिन में मशीन तुम खुद बैठकर रिवाइज नहीं कर पाओगे सिर्फ ओनली दो घंटे की स्टडी के साथ में ना। चलिए, तो अगर हम बात करें यहां पर तो ये सारे टॉर्क स्लिप कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं वो आपको समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट बढ़ते हैं अगले पार्ट पर। कुछ चीजें, कुछ फॉर्मूले यहां पर इंपॉर्टेंट हैं जो एग्जामिनर पूछता है। आपको पहला क्वेश्चन पूछेगा starting torque divide by full load torque का रेशियो कितना होता है। फिर आपसे पूछेगा स्टार्टिंग टॉर्क डिवाइड बाय पहला मैक्सिमम टॉर्क का रेशियो कितना होता है वो पूछेगा। Full load torque divide by maximum torque का रेशियो जो है वो कितना होता है, एग्जामिनर आपको यहां से पूछ सकता है। चलो जल्दी से बताओ पहला पॉइंट और दूसरा पॉइंट क्या आंसर होगा, जल्दी से बताएंगे। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि starting torque divide by maximum torque का रेशियो कितना होता है तो उसका आंसर आएगा हमारे पास में two into S M upon one plus S M square. क्या होता है, two into S M upon one plus S M square हमारे पास में है, वो स्टार्टिंग अपॉन मैक्सिमम टॉर्क होगा। लेकिन full load torque upon maximum torque जो है वो क्या आएगा, two S into S M upon S square plus S M square. तो ये होगा हमारे पास में full load torque divide by maximum torque और ये होगा starting torque divide by maximum torque का रेशियो होगा, है ना। तो ये दोनों फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए। मैं फिर से बोल देता हूं, अगर आपको ये याद है तो यहां स्टार्टिंग करोगे तो स्टार्टिंग में एस की वैल्यू वन कर देना, एस की वैल्यू वन कर देना, ये फॉर्मूला आ जाएगा हमारे पास में ना। तो ये दोनों फॉर्मूले आपको एग्जामिनर पता है क्या करेगा, एग्जामिनर आपको एस एम दे देगा, एस एम आपको दे दिया जाएगा और इन दोनों का रेशियो आपसे पूछ लेगा, ठीक है, या फिर इन दोनों का रेशियो आपको पूछ दे देगा और आपसे एस एम पूछ लिया जाएगा। इस तरह के न्यूमेरिकल मैं आपको प्रैक्टिस कराऊंगा प्रैक्टिस सेशन के अंदर, है ना। बट ये फॉर्मूला आपको जरूर पता होना चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगला थर्ड फॉर्मूला जो है आपको पता होना चाहिए। जल्दी से बताओ rotor copper loss, rotor copper loss और रोटर पावर इनपुट के अंदर क्या रिलेशन होता है, rotor copper loss and rotor power input में क्या रिलेशन होता है। नेक्स्ट अगला फॉर्मूला होगा rotor power output, rotor output divide by rotor input के अंदर क्या रिलेशन होगा, rotor output divide by rotor input के अंदर क्या रिलेशन होगा, क्या आंसर आएगा। चलिए सर दोस्त बदल गए, अरे नहीं यार आप मत बदलो, है ना, दोस्त बदल गए कोई दिक्कत नहीं है, आप अपना नेचर मत बदलो, है ना।
हम वैसे हैं जैसे ही रहेंगे ना। चलिए, तो अगर हम बात करें यहाँ पर रोटर कॉपर लॉस जो है, ध्यान रखना slip times of rotor power input होता है और rotor power output divide by rotor power input का रेशियो होता है वन माइनस स्लिप होता है, और इसी को हम बोलते हैं रोटर एफिशिएंसी। ध्यान रखना इसी को बोला जाता है रोटर एफिशिएंसी। अगर आपको कभी एग्जामिनर रोटर एफिशिएंसी के बारे में पूछ ली तो रोटर एफिशिएंसी आप वन माइनस स्लिप कर देना, आपका आंसर आ जाएगा ना। तो ये चार फॉर्मूले जो मैंने आपके सामने लिखे हैं ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं। एग्जाम में यहां से एग्जामिनर आपको न्यूमेरिकल भी पूछेगा या थ्योरेटिकली डायरेक्ट फॉर्मूला भी पूछ सकता है। बहुत सारे एग्जाम में ये फॉर्मूले डायरेक्टली पूछे गए हैं, रिलेशन डायरेक्टली पूछा गया है। रोटर कॉपर लॉस दे देगा आपसे, रोटर पावर इनपुट पूछेगा, स्लिप का आप डिवाइड कर देना, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जामिनर यहां से पूछेगा। तो ये फॉर्मूले आपको याद रखने हैं ना, ये फॉर्मूले आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट पॉइंट पर अगर हम बात करें, नेक्स्ट पॉइंट पर अगर हम बात करें तो यहां पर अगला important point, next important point, जैसे मान लो ये हमारे पास में क्या है, रोटर, ये स्टेटर है, ये हमारे पास में रोटर है, और यहां पर क्या होगा, ये होगी हमारी शाफ्ट, ये होगी हमारी शाफ्ट। तो आप एक काम कीजिए, induction motor के स्टेटर को आप इनपुट दीजिए, यहां से आप थ्री फेज सप्लाई आप देंगे, ध्यान रखना थ्री फेज सप्लाई आप इसको स्टेटर को देंगे। ये हमारे पास में रोटर होगा, यहां पर क्या होगी, ये होगी शाफ्ट होगी, ये होगी शाफ्ट होगी। और induction motor को जो आप थ्री फेज इनपुट दोगे तो स्टेटर में यहां पर दो टाइप के लॉस होते हैं, ध्यान रखना, स्टेटर, स्टेटर कॉपर लॉस भी होते हैं, ध्यान रखना क्या होगा, कॉपर लॉस भी होगा एंड स्टेटर कोर लॉस भी होगा, दोनों टाइप के लॉस होते हैं। लेकिन रोटर के अंदर यहां पर सिर्फ कॉपर लॉस होते हैं, induction motor में रोटर में कोर लॉस नहीं होते हैं। बताओ क्यों? Induction motor में ध्यान रखना आपको एग्जामिनर पूछेगा कि कौन सा लॉस प्रेजेंट नहीं होता है, ध्यान रखना यहां पर रोटर कोर लॉस प्रेजेंट नहीं होता है induction motor के अंदर, और यहां शाफ्ट पर होगा हमारे पास में मैकेनिकल लॉस होगा, मैकेनिकल लॉस होगा, और यहां पर हमें क्या मिलेगा बताओ, शाफ्ट आउटपुट मिलेगा। क्या मिलेगा, शाफ्ट आउटपुट हमें मिलेगा। तो जल्दी से एक बार रिप्लाई करेंगे कि यहां पर रोटर कोर लॉस क्यों नहीं होता है। आपको एग्जामिनर पूछेगा तो आप आंसर तो यही लगाओगे कि यहां लिख देना in induction motor, induction motor rotor core loss will not present, core loss will not present. But reason आप बताओ क्यों प्रेजेंट नहीं होते हैं induction motor में, ध्यान रखना कोर लॉस प्रेजेंट नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते हैं? क्योंकि अभी मैंने आपको लिखाया था थोड़ी देर पहले कि रोटर की फ्रीक्वेंसी स्लिप टाइम्स होती है, रोटर का जो ईएमएफ है वो स्लिप टाइम्स होता है, और स्लिप की वैल्यू मैंने आपको क्या बताई कि ये हमारे पास में वेरी लो होती है, वेरी लो स्लिप होती है, कितनी, वन परसेंट से लेकर ओनली फाइव परसेंट पर। तो इसका मतलब रोटर की फ्रीक्वेंसी, अगर रोटर की स्लिप हमारे पास में लो है तो रोटर की फ्रीक्वेंसी लो होगी, और रोटर का जो ईएमएफ है वो भी हमारे पास में लो होगा। और कोर लॉस ओनली वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करता है। अगर रोटर की फ्रीक्वेंसी हमारे पास में नेग्लिजिबल है, रोटर का ईएमएफ हमारे पास में नेग्लिजिबल है, तो रोटर के जो लॉसेज होंगे वो हमारे पास में नेग्लिजिबल होंगे, है ना। तो ध्यान रखना यहां पर क्या होता है, रोटर में कोर लॉस होंगे बट नेग्लिजिबल होंगे। क्लियर? तो ये आपको जो डायग्राम मैंने बनाया है, ये डायग्राम पता है तो आप यहां से ये बता सकते हो कौन सा लॉस प्रेजेंट होगा और कौन सा लॉस प्रेजेंट नहीं होगा। जल्दी से बताओ ये क्लियर है? ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा, आप रीजन भी बता सकते हो, मैंने रीजन भी बता दिया कि क्यों प्रेजेंट नहीं होते हैं हमारे पास में रोटर कोर लॉस के बारे में। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगले पार्ट पर हम आते हैं और वो होगा हमारे पास में equivalent circuit. Equivalent circuit, equivalent circuit of induction motor. Equivalent circuit of induction motor की अगर हम बात करें तो induction motor का इक्विवेलेंट सर्किट जो है आप ये वाला याद रखेंगे डायरेक्टली कि induction motor का जो इक्विवेलेंट सर्किट होता है आई ट्रिपल ई, वो इक्विवेलेंट सर्किट कुछ इस तरह का होता है। इक्विवेलेंट सर्किट जो है वो कुछ इस तरह का होता है induction motor का। ये हमारे पास में होगा रेजिस्टेंस R1, ये होगा रिएक्टेंस X1, ये होगा हमारे पास में JXM, ये होगा R2 डैश, ये होगा JX2 डैश, और ये होगा हमारे पास में लोड रेजिस्टेंस जिसकी वैल्यू होगी R2 dash one upon S minus one. तो ये जो हमारे पास में लोड मैंने बनाया है, जल्दी से बताओ ये लोड कौन सा है। आपको एग्जामिनर क्वेश्चन पता है क्या पूछेगा? आपको एग्जामिनर क्वेश्चन ये पूछेगा कि बताओ, क्योंकि देखो मोटर है, मोटर है ना, equivalent circuit same as transformer ही होगा। मोटर हमारे, क्योंकि इसी को हम रोटेटिंग ट्रांसफार्मर भी बोलते हैं ना। एक्चुअली आपके मन में ये आएगा कि सर लोड तो शाफ्ट पर है ना, मोटर इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करेगी, तो लोड तो मैकेनिकल लोड है, मैकेनिकल लोड है तो फिर ये रेजिस्टेंस से क्यों बनाया? तो ध्यान रखना ये मैकेनिकल लोड का इलेक्ट्रिकल इक्विवेलेंट है। एग्जाम में पूछेगा आपके पास में electrical equivalent of mechanical load, क्या पूछेगा ध्यान रखना, electrical equivalent, electrical equivalent of mechanical load. तो आपके पास में आंसर क्या होगा, मैकेनिकल लोड। तो आपका आंसर होगा हमारे पास में आर, आर एल या R two dash one upon S minus one. तो आर टू डैश को आप आर टू लिख सकते हो क्योंकि ये तो रेफर में करते हैं तब आर टू डैश आता है ना। तो यहां पर आप लिख दो R two one upon S minus one, यही होता है हमारे पास में आर एल। अब आपको एग्जामिनर पता है क्वेश्चन क्या पूछेगा, आपसे एग्जामिनर क्वेश्चन ये पूछेगा ड्यूरिंग स्टार्टिंग बताओ आर एल की वैल्यू कितनी होगी। ड्यूरिंग स्टार्टिंग जो है, ड्यूरिंग स्टार्टिंग है वो हमारे पास में आर एल की वैल्यू जो है वो कितनी होती है, जल्दी से बताओ। ड्यूरिंग स्टार्टिंग आर एल की वैल्यू कितनी होती है, अगर आपको एग्जामिनर पूछ ले क्या आंसर आएगा।
ड्यूरिंग स्टार्टिंग आरएल की वैल्यू कितनी होती है जल्दी से बताओ। तो अभी मैंने आपको बताया कि ड्यूरिंग स्टार्टिंग जो है वो हमारे पास में स्लिप कितनी होती है, वन होती है। स्लिप वन होगी तो यहाँ वन कर दो, वन बाय वन वन होता है, वन में से वन गया जीरो होता है, तो लोड हमारे पास में क्या होगा, शॉर्ट सर्किट रहेगा। लोड जीरो होने का मतलब क्या होगा, लोड शॉर्ट सर्किट रहेगा, ध्यान रखना। तो ड्यूरिंग स्टार्टिंग में आपका मैकेनिकल लोड जो है वो एज ए शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव करता है। किसकी तरह बिहेव करेगा, ध्यान रखना, शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव करेगा। तो ये क्वेश्चन भी पूछ सकता है कि ड्यूरिंग स्टार्टिंग मैकेनिकल लोड किसकी तरह बिहेव करता है। ऑप्शन ए होगा ओपन सर्किट, शॉर्ट सर्किट, ऐसे ऑप्शन बना रखे होंगे, तो आंसर आएगा आपका शॉर्ट सर्किट। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं, इसके बाद में हम आते हैं, अगला पॉइंट होगा हमारे पास में टेस्टिंग ऑफ induction motor. हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक होगा हमारे पास में टेस्टिंग ऑफ induction motor. और जल्दी से बताएंगे यहां पर टेस्टिंग के लिए दो मेथड्स होते हैं, कौन कौन से। यहां पर हेडिंग लिखेंगे आप testing of induction motor, testing of induction motor. Induction motor की टेस्टिंग के यहां पर दो मेथड्स होते हैं, कौन कौन से, ये आंसर तो आप ही को बताना है। जल्दी से बताओ दो मेथड कौन कौन से होते हैं टेस्टिंग के, जल्दी से बताओ कौन कौन से दो मेथड होते हैं टेस्टिंग के, कौन कौन से दो मेथड होते हैं। हाँ, जनरलाइज्ड ट्रांसफार्मर वही नितिन, एकदम सही आंसर है बेटा, है ना। No load test and block rotor test, correct answer है। तो यहां पर पहले मैं बात कर रहा हूं no load test, no load test. देखो नो लोड टेस्ट में आपको एग्जामिनर पहला क्वेश्चन पूछेगा कि कहां पर परफॉर्म करते हैं, तो नो लोड टेस्ट ध्यान रखना रेटेड वोल्टेज और रेटेड फ्रीक्वेंसी पर किया जाता है। सबसे पहला पॉइंट ध्यान रखना, फर्स्ट इंपोर्टेंट पॉइंट होगा वी यहां पर वोल्टेज रेटेड होगा एंड फ्रीक्वेंसी भी हमारे पास में क्या होगी, रेटेड होगी। किसकी ध्यान रखना, स्टेटर की फ्रीक्वेंसी और वोल्टेज रेटेड हम देंगे। तो ये रेटेड वोल्टेज और रेटेड फ्रीक्वेंसी पर किया जाता है। यहां पर नो लोड टेस्ट में क्या होगा, कोई लोड नहीं होगा, ध्यान रखना। यहां पर क्या होगा, no load is connected, no load is connected to shaft, no load is connected to shaft. तो यहां पर हम शाफ्ट से कोई भी लोड कनेक्ट नहीं करेंगे, लेकिन क्या होगा ध्यान रखना, शाफ्ट यहां पर फ्रीली रोटेट होगी। इस टेस्ट में ध्यान रखना शाफ्ट हमारे पास में क्या होगी, shaft is freely rotate, shaft यहां पर क्या होगी, फ्रीली हमारे पास में क्या होगी, रोटेट होगी इसके अंदर, है ना। तो इस टेस्ट में मैंने क्या बोला, लोड नहीं लगाएंगे, शाफ्ट हमारे पास में क्या होगी, रोटेट होगी। तो आप मुझे बता सकते हैं इस केस में हमारे लोड आरएल की वैल्यू कितनी होगी, जल्दी से बताओ।
अगला क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूं कि ये जो लॉस, ये हमारे पास में आरएल है, इसकी वैल्यू क्या होगी? चलिए कौन से लॉस को डिटरमाइन करता है? किसी ने बोला है सर कोर लॉस को। अब लॉस की अभी हम बात करते हैं, कौन से लॉस को जो है वो, हाँ जनरलाइज ट्रांसफार्मर बोलते हैं, डेफिनेटली बोलते हैं नितिन, एकदम सही है, इसी को जनरलाइज ट्रांसफार्मर, रोटेटिंग ट्रांसफार्मर बोला जाता है ना। चलिए जल्दी से बताओ आरएल की वैल्यू क्या होगी। तो देखो यहां पर मैंने क्या बोला, इस केस में क्या होगा, एक्चुअली हमारी मोटर ऐसी होगी, ये induction motor होगी, ये इसका रोटर होगा, ये इसका रोटर होगा। यहां पर हम क्या करेंगे, शाफ्ट लगाएंगे, वो शाफ्ट फ्रीली रोटेट होगी। इधर से हम क्या करेंगे, थ्री फेज सप्लाई देंगे, इधर से हम क्या करेंगे, थ्री फेज सप्लाई हम यहां से देंगे, थ्री फेज सप्लाई हम यहां से देंगे। इसकी शाफ्ट यहां पर क्या होगी, फ्रीली रोटेट होगी, और फ्रीली रोटेट करना है तो ये स्पीड बहुत ज्यादा होगी, स्पीड लगभग सिंक्रोनस स्पीड के बराबर होगी। तो इसकी जो स्लिप है N S minus N R divide by N S, वो हमारे पास में क्या होगी बताओ, अप्रोक्सीमेटली जीरो, मतलब बहुत कम होगी, वेरी लो, एग्जैक्टली जीरो नहीं हो सकती है, वेरी लो हमारे पास में होगी। और स्लिप अगर हमारे पास में वेरी लो है तो आर एल जो होगा वो R two one upon S minus one, अगर समथिंग अपॉन जीरो इनफाइनाइट, मतलब इनफाइनाइट का मतलब वेरी हाई, तो ये हमारे पास में क्या होगा, वेरी हाई रेजिस्टेंस होगा। और वेरी हाई होगा तो हम क्या करेंगे, इसको ओपन सर्किट कर देंगे ना। तो ध्यान रखना, यहां पर मैंने क्या बोला समझ लेना, किसी को रीजन ना समझ में आया तो फिर से बता देना, मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। यहां पर शाफ्ट नहीं, जैसे मान लो ये शाफ्ट है, इस पर लोड लगा रहा हूं, फिर मैं इसको रोटेट कर पा रहा हूं, स्पीड कम होगी। अगर इस पर लोड नहीं है, मुझे बोल दिया जाए इसको घुमाओ, तो देखो लोड नहीं, बिना लोड हाई स्पीड पर मैं रोटेट कराऊंगा। तो मैंने बोला स्पीड ज्यादा होती है, स्पीड ज्यादा होगी, स्लिप कम होगी, स्लिप कम होगी हमारे पास में वन अपॉन स्लिप करना है तो स्लिप कम होगी, तो लोड रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा होगा, इसको हम ओपन सर्किट कर देंगे। इसीलिए ध्यान रखना नो लोड टेस्ट जो होता है वो इक्विवेलेंट टू होता है open circuit test of transformer. तो यहां पर आप पॉइंट लिखेंगे इसके अंदर कि ये जो टेस्ट होगा वो किसके इक्विवेलेंट होगा, तो यहां लिख देना ये हमारे पास में क्या होगा, equivalent to, equivalent to open circuit test of transformer, open circuit test of transformer. चलिए अब आप मुझे बताएंगे इस टेस्ट में कौन-कौन से लॉसेस प्रेजेंट होते हैं, जल्दी से बताएंगे। अगला पॉइंट हमारे पास में लॉसेस कौन-कौन से प्रेजेंट होंगे इस टेस्ट के अंदर, लॉसेस कौन-कौन से होंगे। नाम मैं यहां पर लिख रहा हूं, आपको बताना है स्टेटर कोर लॉस होगा कि नहीं होगा। अगला बताना है स्टेटर कॉपर लॉस होगा कि नहीं होगा। नेक्स्ट आप बताना रोटर कोर लॉस होगा कि नहीं होगा। नेक्स्ट हमारे पास में बताना रोटर कॉपर लॉस होगा कि नहीं होगा। और लास्ट बताना आप मैकेनिकल लॉस जो है वो होगा कि नहीं होगा। इनमें से कौन-कौन से लॉस होंगे, नंबरिंग में कर देता हूं वन टू थ्री फोर फाइव। जल्दी से बताओ इनमें से कौन-कौन से लॉसेज जो हैं वो हमारे पास में प्रेजेंट होंगे इस टेस्ट के अंदर। ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है बहुत सारे एग्जाम में कि no load test of induction motor में कौन-कौन से लॉसेज होते हैं, कौन-कौन से लॉसेज होंगे। One two three four five numbering के हिसाब से आप बता दो, नंबरिंग के हिसाब से आप बता दो कौन-कौन से लॉसेज होते हैं।
नंबरिंग के हिसाब से बता दो कौन कौन से लॉसेज होते हैं, कौन कौन से लॉसेज होते हैं। तो ध्यान रखना स्टेटर कोर लॉस होता है क्यों, रीजन यहां पर लिखा हुआ है, देखो रीजन में लिखा है वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी रेटेड है, वोल्टेज फ्रीक्वेंसी ज्यादा है तो कोर लॉस होगा, स्टेटर कोर लॉस होगा, स्टेटर कॉपर लॉस भी यहां पर प्रेजेंट होगा, ध्यान रखना स्टेटर कॉपर लॉस भी यहां पर प्रेजेंट होगा। अब आप बोलोगे सर क्यों, रीजन, चलिए तो ध्यान रखना यहां पर एक्चुअली क्या होता है इस टेस्ट में, आप बोलोगे सर यहां पर तो कॉपर लॉस नहीं होना चाहिए, बट होगा क्यों होगा, रीजन ये समझना, क्योंकि यहां पर Induction Motor में जो नो लोड करंट होता है वो नो लोड करंट का मैग्नीट्यूड 30 to 40% of rated current होता है, 30 to 40% of rated current होगा। और अगर ये रेटेड करंट हमारे पास में रहेगा तो ये करंट बहुत ज्यादा है, 40% करंट हमारे पास में बहुत ज्यादा होता है, ट्रांसफार्मर में नहीं होता है। क्यों? क्योंकि ट्रांसफार्मर का करंट 2 टू 5% हमारे पास में होता है। Induction Motor का नो लोड करंट 30 टू 40% ही बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा है, वो लॉस करेगा, स्टेटर में लॉस करेगा, तो हमारे पास में प्रेजेंट होगा, ध्यान रखना। तो इसका रीजन क्या है, इसका रीजन ये हमारे पास में है। नेक्स्ट ध्यान रखना, रोटर कोर लॉस होंगे या नहीं होंगे। अब बहुत सारे थर्ड स्टेटमेंट लिख रहे हैं, मैं देख रहा हूं बहुत सारे थर्ड स्टेटमेंट लिख रहे हैं, दिनेश ने लिखा है और इसके ऊपर भी बहुत सारे लिखे हैं, निकिता ने भी लिखा है। बेटा अभी तो मैंने यहां पर आपको लिखा है, देखो थोड़ी देर पहले मैंने आपको लिखा है, यहां पर नोट करके लिखा है, देखो यहां पर ये पॉइंट पढ़ो। अच्छा, I am का मतलब है induction motor, rotor core loss will not present, will not का मतलब होता है प्रेजेंट नहीं होते हैं, ठीक है। तो रोटर कोर लॉस यहां पर Induction Motor में होते ही नहीं है। अब आपके मन में डाउट आ रहा होगा कि सर ये टेस्ट तो हम रेटेड वोल्टेज और रेटेड फ्रीक्वेंसी पर कर रहे हैं ना, फिर तो होना चाहिए। तो ध्यान रखना रेटेड वोल्टेज और रेटेड फ्रीक्वेंसी जो है वो मैं स्टेटर को दे रहा हूं, वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी जो रेटेड है वो मैं स्टेटर को दे रहा हूं, मैं रोटर को नहीं दे रहा हूं। आपको पता है रोटर का जो फ्रीक्वेंसी है वो स्लिप टाइम्स होता है, रोटर का ईएमएफ है वो स्लिप टाइम्स होता है। और अभी यहां पर देखो स्लिप की वैल्यू मैंने क्या बोला, लगभग जीरो होती है, बहुत कम होती है, स्लिप की वैल्यू बहुत कम है तो रोटर की फ्रीक्वेंसी बहुत कम होगी, रोटर का ईएमएफ भी बहुत कम होगा। जल्दी से बताओ क्लियर? तो यहां पर ध्यान रखना रोटर की फ्रीक्वेंसी और रोटर का ईएमएफ नेग्लिजिबल होता है, इसलिए यहां पर रोटर कोर लॉस प्रेजेंट नहीं होते हैं, तो ये नहीं होंगे। रोटर कॉपर लॉस होंगे क्या? नहीं होंगे। क्यों बताओ? क्योंकि रोटर का जो लोड है वही ओपन सर्किट है। देखो इक्विवेलेंट सर्किट मैं यहां बना लेता हूं, ये इक्विवेलेंट सर्किट होगा हमारे पास में, कहां पर, ड्यूरिंग नो लोड टेस्ट के अंदर ये इक्विवेलेंट सर्किट होगा जिसमें लोड हमारा ओपन रहेगा, लोड हमारा ओपन रहेगा, ये आरएल जो है वो ओपन सर्किट रहेगा इसके अंदर। तो देख सकते हो रोटर में कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा, रोटर का करंट जीरो होगा, तो हमारे पास में क्या होगा, rotor core loss, copper loss है वो प्रेजेंट नहीं होंगे। तो यहां से हम बोल सकते हैं, ध्यान रखना इसमें क्या बोल सकता हूं मैं कि ये प्रेजेंट नहीं होगा लेकिन मैकेनिकल लॉस प्रेजेंट होगा। तो 1 2 5 करेक्ट आंसर है।
मैकेनिकल लॉस प्रेजेंट होगा। क्यों? क्योंकि मैंने अभी आपको लिखा है कि शाफ्ट यहां पर फ्रीली रोटेट होगी। अब जल्दी से बताओ, ये सारे पॉइंट क्लियर हो गए? ये सारे पॉइंट क्लियर हो गए? क्लियर हो गए? जल्दी से बताओ। ट्रांसफार्मर कब चलेगा? आ, सुमन ट्रांसफार्मर इसके बाद में चलेगा, मतलब कल नहीं परसों ट्रांसफार्मर होगा। मुझे पता है ट्रांसफार्मर से आपको बहुत प्यार है, क्यों? क्योंकि हम पढ़ते ही ट्रांसफार्मर आए, और ट्रांसफार्मर जब पढ़ते हैं तो जब सर पढ़ाते हैं तो हमें सब कुछ आता है, तो दिल से बहुत सुकून मिलता है। बट बेटा दिल का सुकून नहीं चाहिए हमें ना। मैंने ट्रांसफार्मर बाद में क्यों रखा? मैं चाहता तो आपको पहले दिन दिल में सुकून जो है मैं आपको दे देता, लेकिन मुझे पता है कि वो आपको आता है। मैंने पहले चीज ये रखी है ताकि आप थोड़ा सा दिमाग यहाँ पर लगाओ, तो मन को सुकून नहीं चाहिए, ध्यान रखना। एग्जामिनर जो हमारा पेपर दे रहा है उस पेपर के को करने में सुकून आना चाहिए, और वो तभी आएगा जब पूरी मशीन जो है आप इक्वल तरीके से पढ़ोगे ना। ट्रांसफार्मर भी होगा, कल नहीं परसों होगा, तो उस दिन आपको मैं क्वेश्चन पूछूंगा, आप फटाक से आंसर दोगे और खुश हो जाओगे कि सर मस्त क्वेश्चन बन गए, सारी चीजें रिकॉल हो गई। रिकॉल सब कुछ करना पड़ेगा, है ना, सारी चीजें रिकॉल करनी पड़ेगी अपने को, सिलेक्शन लेना है, ठीक है। और मैं हमेशा स्टूडेंट को बोलता हूं कि बेटा एक बात याद रख लो कि जीना न छोड़ूंगा ए जिंदगी, जीना न छोड़ूंगा ए जिंदगी जब तक जीना न सीख लूं। मेहनत करना अब एक आदत सी बन गई है, मेहनत करना अब एक आदत सी बन गई है, क्योंकि कामयाबी को मुकद्दर जो बनाना है। माना कि आज वक्त मेरा नहीं, हालात मेरे नहीं, पर वक्त को भी वक्त बनाने में वक्त जरूर लगता है दोस्त, है ना। तो थोड़ी सी मेहनत करते हैं और जो आने वाला वक्त है उसको हम बेहतर बनाने के लिए थोड़ी सी मेहनत करते हैं। हर टॉपिक में उसी तरीके से पढ़ना है, ऐसा नहीं कि सिर्फ ट्रांसफार्मर जब मैं पढ़ाऊंगा तब आप आए, दो दिन पढ़ लिए फिर चले गए, पूरा मशीन पढ़ना पड़ेगा ना। चलो तो यहां पर आते हैं अपन, फिर से फिर से अपन स्टार्ट करते हैं। तो मैंने क्या बोला, यहां पर हमारे पास में नो लोड करंट ध्यान रखना, induction motor का नो लोड करंट 30 टू 40% हमारे पास में होता है। और यहां पर कौन कौन से लॉस होते हैं, stator core loss, stator copper loss और मैकेनिकल लॉस होंगे किसके अंदर, नो लोड टेस्ट में। नो लोड टेस्ट को ही हम open circuit test of transformer भी हम बोल के चलते हैं ना, नो लोड टेस्ट को ही हम open circuit test of transformer भी बोल के चलते हैं। ये इक्विवेलेंट सर्किट होगा नो लोड टेस्ट पर। नेक्स्ट हम आते हैं अगले पार्ट में और वो होगा हमारे पास में ब्लॉक्ड रोटर टेस्ट। चलिए तो नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे आप ब्लॉक्ड रोटर टेस्ट। हेडिंग लिखो यहां पर blocked rotor test, blocked rotor test. तो अगर मैं ब्लॉक्ड रोटर टेस्ट की अगर मैं बात करूं तो नाम से पता लग रहा है कि यहां का रोटर जो है वो ब्लॉक रहेगा, मतलब क्या होगा, यहां पर रोटर हमारे पास में रोटेट नहीं होगा, है ना।
सर कोई रिकॉर्डेड बैच है क्या? अब कोई सा बैच आप परचेज कर लो, उसमें मशीन हो गया तो आप एज ए रिकॉर्डिंग भी देख सकते हो उसको, नहीं तो आप लाइव बैच भी आप ज्वाइन कर सकते हैं ना। चलिए, तो ब्लॉक रोटर टेस्ट में क्या होगा ध्यान रखना, यहाँ पर पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या होगा, शाफ्ट रोटेट नहीं होगी। क्या बोला मैंने, शाफ्ट विल नॉट रोटेट, इसमें शाफ्ट रोटेट नहीं होगी। इस टेस्ट में ध्यान रखना शाफ्ट रोटेट नहीं होगी। फिर मैं बोल रहा हूं यहां पर अगला पॉइंट, इसको हम कहां पर करते हैं ध्यान रखना, इस टेस्ट को हम करते हैं reduced voltage and reduced frequency पर। कहां करते हैं, reduced voltage and reduced frequency पर हम करते हैं ना। तो यहां पर इस टेस्ट को हम करेंगे कम वोल्टेज और कम फ्रीक्वेंसी पर हम इसको करेंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट इसके बाद में अगला पॉइंट हमारे पास में क्या होगा, इस टेस्ट में जो करंट होगा ध्यान रखना, करंट इसमें जो फ्लो होगा इस टेस्ट में, वो करंट हमारे पास में रेटेड करंट होगा। ध्यान रखना इसमें क्या होगा, रेटेड करंट जो है वो क्या होगा, फ्लो होगा। तो रेटेड करंट क्या होगा आपके पास में, विल फ्लो. करंट जो है वो हमारे पास में रेटेड करंट फ्लो होगा। अब देखो इसका डायग्राम अगर मैं बनाऊंगा तो आपको सारे लॉस की भी बात याद आ जाएगी। तो ये हमारे पास में क्या है, स्टेटर है, ये क्या है, इसका रोटर है, और यहां पर क्या होगा, इसकी शाफ्ट होगी, यहां पर क्या होगा, इसकी शाफ्ट होगी। आप इसको जो सप्लाई दोगे, आप इसको जो सप्लाई दोगे यहां से थ्री फेज सप्लाई आप देंगे, और इसकी शाफ्ट जो है ध्यान रखना नॉट रोटेट। तो जल्दी से बता सकते हैं कि अगर शाफ्ट रोटेट नहीं होगी तो हमारा लोड आरएल क्या होगा, जल्दी से बताओ, ओपन सर्किट या शॉर्ट सर्किट? ओपन सर्किट या फिर शॉर्ट सर्किट, करेक्ट आंसर बताएंगे, जल्दी से बताओ। यहां पर हमारे पास में जो लोड है वो क्या रहेगा, क्योंकि यहीं से हम कंक्लूजन निकालेंगे। तो अगर आप देखोगे तो लोड की वैल्यू है R two one upon S minus one. अगर शाफ्ट रोटेट नहीं होगी तो स्पीड जीरो होगी, और स्पीड जीरो होगी तो स्लिप वन होगी, और स्लिप वन यहां पर होगी तो ये जीरो होगा, और ये जीरो होगा तो इसका मतलब क्या होगा, ये हमारे पास में रहेगा शॉर्ट सर्किट। तो यहां पर क्या होगा ध्यान रखना, लोड हमारा शॉर्ट सर्किट होगा। तो इसमें इक्विवेलेंट सर्किट जब आप बनाओगी तो इक्विवेलेंट सर्किट कुछ ऐसा बनेगा, इसके अंदर इक्विवेलेंट सर्किट जो है कुछ ऐसा बनेगा, और यहां पर जो लोड है इस लोड को आप क्या करो, शॉर्ट सर्किट कर दो, है ना। तो आप मुझे बता सकते हैं क्या यही test short circuit test of transformer के इक्वल है क्या? जल्दी से बता, ट्रांसफार्मर जब आप पढ़ोगे तो ट्रांसफार्मर में मैं आपको बताऊंगा कि ट्रांसफार्मर का जो शॉर्ट सर्किट टेस्ट है उसमें भी रिड्यूस्ड वोल्टेज और रिड्यूस्ड फ्रीक्वेंसी पर करते हैं, और उसमें भी रेटेड करंट फ्लो होता है, और हम लोड को हम शॉर्ट सर्किट करते हैं। तो सेम कंडीशन देख सकते हो, लोड को शॉर्ट सर्किट कर रहे हैं, रिड्यूस्ड वोल्टेज और रिड्यूस्ड फ्रीक्वेंसी पर हम कर रहे हैं। इसका मतलब क्या होगा कि ये टेस्ट जो है इक्विवेलेंट टू होगा short circuit test of transformer. Clear? जल्दी से बताओ, नॉट रोटेट लिखिए, क्या लिखा मैंने?
Shaft will not rotate, correct, एकदम सही। चलिए तो यहाँ पर आप नेक्स्ट पॉइंट लिखेंगे इसके अंदर। अगले पॉइंट में यहाँ पर लिखना it is equivalent to, it is equivalent to, it is equivalent to, equivalent to short circuit test of transformer. तो ध्यान रखना ये हमारे पास में इक्विवेलेंट होगा किसके बराबर, short circuit test of transformer के ही हमारे पास में इक्विवेलेंट होगा। अब आप मुझे बताएँगे लॉसेस के बारे में, इस टेस्ट में कौन कौन से लॉसेस होते हैं। नाम में लिख रहा हूँ फिर से वही, स्टेटर कोर लॉस होगा कि नहीं होगा, स्टेटर कॉपर लॉस होगा कि नहीं होगा। नेक्स्ट मैं बात कर रहा हूँ रोटर कोर लॉस होगा कि नहीं होगा, और रोटर कॉपर लॉस होगा कि नहीं होगा। और लास्ट हमारे पास में क्या है ध्यान रखना, मैकेनिकल लॉस जो है वो हमारे पास में होगा कि नहीं होगा। जल्दी से एक बार रिप्लाई करेंगे कौन कौन से लॉस होंगे, one two three four five, numbering same, one two three four five, कौन कौन से लॉस होंगे। एक्स बी आर और वहाँ नहीं पूछेगा, पूछेगा तो आप यही लिख दो, इसका आप पैरेलल ले लो। ये ध्यान रखना, ये होगा आर वन, ये होगा जे एक्स वन, ये हमारे पास में आएगा जे एक्स एम, ये होगा आर टू डैश, ये हमारे पास में होगा जे एक्स टू डैश। इसका ओवरऑल इंपेडेंस लिख दो, उसमें जो रेजिस्टेंस आएगा वो आर बी आर होगा, जो रिएक्टेंस आएगा वो एक्स बी आर होगा ना, बट वो पूछेगा नहीं ना, उसको छोड़ दो आप। रोटेट की जगह रेटेड लिख दिया, नहीं नहीं नहीं, रोटेट ही लिखा हुआ है, करंट रेटेड होगा, ठीक है। अच्छा नॉट रेटेड यहाँ लिख दिया, रोटेट लिखो, यहाँ रोटेट लिखो, सही। चलो तो जल्दी से बताओ कौन कौन से लॉस होंगे। तो ध्यान रखना पहले, पहला हमारे पास में क्या है, स्टेटर कोर लॉस नहीं होंगे, क्योंकि बहुत सारे मैं देख रहा हूँ कुछ ने आंसर वन भी लिखा हुआ है, कुछ तो मजे के लिए लिख दे रहे हैं sir one two three four five, answer तो आप बताओगे ही बताओगे, हम तो लिख देते हैं हमारे मन की जो आ रही है, दिल की जो बात आ रही है। ऐसे दिल की बात बेटा यहाँ बोल दो, कोई दिक्कत नहीं, जो आपके मन की बात है ना ध्यान रखना, जो आपके दिल की बात है वो यहाँ निकाल लो, एग्जाम में मेरे दिल की बात लगा देना बस, और कुछ नहीं है ना। अपने दिल की बात कोई one two three four five बोल रहा है तो कोई दिक्कत नहीं। चलो तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो स्टेटर कोर लॉस नहीं होंगे। रीजन क्या है, अभी मैंने आपको बताया कि इसको हम रिड्यूस्ड वोल्टेज और रिड्यूस्ड फ्रीक्वेंसी पर करते हैं। अगर वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी ही अगर हमने रिड्यूस दिया है, इसका मतलब ये लॉस हमारे पास में नहीं होगा। क्यों? वी एंड एफ जो है वो हम यहाँ पर रिड्यूस्ड अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, हम रिड्यूस्ड अप्लाई कर रहे हैं। स्टेटर कॉपर लॉस हमारे पास में होगा या नहीं होगा? होगा, क्योंकि मैंने क्या बोला कि यहाँ पर करंट जो होगा वो रेटेड होगा, यहाँ पर जो करंट आई टू डैश है ये भी रेटेड होगा, तो ये करंट हमारे पास में रेटेड है, तो ये हमारे पास में क्या होगा, प्रेजेंट होगा। क्यों? क्योंकि करंट हमारे पास में रेटेड है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में रोटर कोर लॉस होगा कि नहीं होगा, रोटर कोर लॉस होगा कि नहीं होगा, तो फिर से कोई आंसर थ्री दे रहा है, जयेश, जयेश और किसने दिया है, जयेश नहीं दिया, अभी इससे पहले भी निकले थे। बेटा पूरा कंसंट्रेशन यहाँ पर, ठीक है। कोई भी क्लास के अंदर जो है वो होता है ना, बहुत बार अपन क्या करते हैं, सस्ते नशे कर लेते हैं, या फिर हम जो है आत्ममंथन, चलो सस्ता नशा नहीं, आत्ममंथन नहीं करेगा है ना क्लास के अंदर। आत्ममंथन, मुझे पता है रात की दस बज रही है, नींद आ रही होगी आपको, बट कोई दिक्कत नहीं है, आत्ममंथन अभी नहीं करना है दो महीने के लिए ना। अभी तीन बार मैं पहले बता चुका हूं कि भाई रोटर कोर लॉस प्रेजेंट नहीं होता है, रोटर कोर लॉस प्रेजेंट नहीं होता है, नहीं होता है। अपने होता है ना कभी कभार हमें कोई बोलता है कि बेटा ये काम नहीं करना है, नहीं करना है, हम एक बार तो करके देखते हैं कि मजा क्या आएगा। एग्जाम हॉल में करके देख लेना, एग्जाम हॉल में ऐसा करके देख लेना ये काम, अगले साल फिर से दो हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए लगाने पड़ेंगे। चलो तो यहाँ पर आ जाओ, मैं नहीं चाहता हूँ वो आपको लगाना पड़े, है ना। चलिए तो रोटर कोर लॉस बेटा नहीं होता है, नहीं होता है, नहीं होता है ना, नहीं होता है ना। मान लो फिर से बोल रहा हूं मैं, क्या नहीं होता है, जल्द सभी जो है वो कमेंट के अंदर लिखेंगे, एक बार कमेंट के अंदर लिखेंगे, हो सकता है अभी भी कोई आत्ममंथन कर रहा हो, तो जल्दी से एक बार सभी कमेंट के अंदर लिखें, लिखेंगे कि रोटर कोर लॉस नहीं होता है, रोटर कोर लॉस नहीं होता है। तीन बार लिखो जल्दी से, तीन बार में हमारा दिमाग एकदम से जगते, अच्छा ठीक है, हाँ नहीं होता है ना। चलिए अगर हम बात करें यहां पर अगले पॉइंट पर बात करें, रोटर कॉपर लॉस हमारे पास में होगा क्योंकि करंट हमारा जो है वो रेटेड करंट है ना। करंट हमारे पास में क्या है, रेटेड करंट है, ध्यान रखना करंट हमारे पास में जो रेटेड करंट है आई टू जो है रेटेड करंट है, और मैकेनिकल लॉस नहीं होगा, नहीं होगा क्यों, क्योंकि शाफ्ट यहां पर रोटेट नहीं होगी। क्लियर, क्लियर, हाँ रोटर कोर लॉस नहीं होता है, याद रहेगा सभी को ये। चलिए तो एक चीज आपको समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट इसके बाद में बढ़ते हैं हम अगले पार्ट पर। तो चलिए मोटर बना ली, मोटर की टेस्टिंग कर ली। अब जल्दी से बताओ मोटर बन गई है, मोटर का हमने कैरेक्टरिस्टिक्स बना ली है, हमने मोटर को टेस्टिंग भी हमने कर ली है। अब जल्दी से बताओ मोटर बनाकर टेस्टिंग करने के बाद में क्या करना चाहोगे? जल्दी से एक बार रिप्लाई करेंगे कि रोटर बनाकर अगर मान लो आप कोई एक मशीन बना रहे होते, मोटर आपने बना ली होती, बनाने के बाद में आपने उसकी टेस्टिंग भी कर ली है, और टेस्टिंग करने के बाद में आप क्या करना चाहोगे, <coughs> क्या करोगे प्रैक्टिकली? कोई बोल रहे सर स्पीड कंट्रोल करोगे, अरे भाई ब्रेकिंग करोगे, मतलब देखो कितने भावी इंजीनियर है। सर मोटर बना के टेस्टिंग कर ली, अब टेस्ट करने के बाद में पड़ी हुई है, अब उस पर बैठे बैठे ब्रेक लगाएंगे, कितना अच्छा लगेगा। आप मुझे बताओ, प्रैक्टिकल सिचुएशन एज्यूम करो, प्रैक्टिकली आप एज्यूम करो कि आपने एक बाइक बना ली है, बाइक बनाकर आपने रख दी है, अब उस पर आप बैठे हुए हो और आप उसके ब्रेक लगा रहे हो, या कोई बोल रहा है सर स्पीड कंट्रोल करेंगे तो उसकी आप स्पीड कंट्रोल कर रहे हो, कैसा लगेगा? ये बाइक है, जो जो भी ऐसा लिख रहे हैं वो अपने आप को यहाँ पर एज्यूम करेंगे, साइकिल नहीं है ना, एज्यूम करना बाइक है। आप यहाँ पर बैठे हुए हो, यह इसके ब्रेक है या फिर यहाँ पर स्पीड है, आप बाइक जो है वो स्टार्ट ही नहीं की, उससे पहले कहाँ ब्रेक लगाओगे और कहाँ स्पीड कंट्रोल करोगे यार। बाइक बनाई है तो बाइक को पहले स्टार्ट करना पड़ेगा, फिर स्पीड कंट्रोल करेंगे और फिर ब्रेक लगाएंगे, है ना। तो एक सिस्टमेटिक तरीके से हम काम करेंगे ना। तो सिस्टमेटिक तरीके से काम करेंगे तो यहां पर क्या होगा, सबसे पहले अब हम स्टार्ट करेंगे मोटर को, क्या करेंगे हम स्टार्ट करेंगे। तो हेडिंग लिखेंगे यहां पर starting of, starting of induction motor. चलिए हेडिंग लिखो यहां पर स्टार्टिंग ऑफ induction motor. बहुत सारे बोल रहे हैं सर भेज देंगे, भाई ऐसे कोई नहीं लेगा, है ना, बिना टेस्टिंग स्टार्ट करवा के बतानी पड़ेगी उसको, है ना, टेस्ट ड्राइव देना पड़ेगा। स्टार्टिंग ऑफ induction motor. चलिए तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम स्टार्ट करते हैं मोटर को, है ना। चलिए प्रशांत ने क्वेश्चन बहुत अच्छा पूछा है और बहुत टेंशन में है। पहले प्रशांत के क्वेश्चन का आंसर जो है रिप्लाई करते हैं। प्रशांत ने बोला कि सर शंट और सीरीज के रेजिस्टेंस को इंडक्टर से क्यों दर्शाया जाता है? बेटा हम इसलिए दर्शाते हैं कि एक्चुअल में तो वो इंडक्टर ही है, ध्यान रखना, एक्चुअल में तो वो इंडक्टर मतलब कोइल है, ठीक है। हम इससे दर्शाते हैं कि एक्चुअली वो कोइल है। अब आप बोलोगे सर कोइल है तो आपने फिर उसका रेजिस्टेंस ही क्यों लिखा, आपने उसका इंडक्टेंस क्यों नहीं लिखा? <coughs> अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपका ये होगा, ठीक है। तो <coughs> समझना, पहला क्वेश्चन आपका क्या है, पहला क्वेश्चन सर आपने रेजिस्टेंस ही क्यों लिखा है, इंडक्टर से क्यों दर्शाया? उसका आंसर है ये कोइल है, कोइल मतलब इंडक्टर होता है, इसलिए मैंने कोइल से दर्शाया। दूसरा आपका क्वेश्चन होगा सर अगर आपने कोइल है इंडक्टर है तो इंडक्टेंस क्यों नहीं लिखा? क्योंकि बेटा वो डीसी मोटर है, वो क्या है, डीसी मोटर है। आप खुद बोल रहे हो डीसी मोटर है। डीसी मोटर में करंट कांस्टेंट होता है, डीसी मोटर का करंट कांस्टेंट होता है तो इंडक्टर का वोल्टेज वीएल जो होता है वो L into D I by D T हमारे पास में होता है, और ये करंट अगर कांस्टेंट हमारे पास में होगा, कांस्टेंट का अवकलन या डिफरेंशिएशन जीरो होता है, तो इंडक्टर का वोल्टेज शॉर्ट सर्किट होता है, तो inductor behaves like a short circuit, ठीक है। तो एक्चुअली ये कोइल होती है, उस कोइल का रेजिस्टेंस भी होता है, उसका इंडक्टेंस भी होता है, बट इंडक्टेंस उसका शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव करता है, इसलिए हम नहीं लिखते। चलो जल्दी से बताओ, अब समझ में आ गया? समझ में आ गया? तो ये प्रैक्टिकल रीजन होता है ना। क्लियर? क्लियर? चलिए नमन बोल रहे सर हमने स्टार्ट नहीं किया और टेस्ट कर लिया इसलिए कंफ्यूज था। अरे नहीं, टेस्टिंग के टाइम पर हमने स्टार्ट किया था यार। आप देखो नो लोड टेस्ट में मैंने बोला था लोड नहीं होगा लेकिन शाफ्ट रोटेट होगी, तो वहां स्टार्ट किया था हमने, है ना। बस आपको मैंने बताया नहीं था, चुपके से मैंने बोल दिया था स्टार्ट होगी, है ना। चलो तो यहां पर आते हैं हम स्टार्टिंग ऑफ induction motor में। पहला हमारे पास में क्या होगा, तो सबसे पहले आप मुझे बताओ यहां पर उसको स्टार्ट करने के लिए आपको एग्जामिनर पहला क्वेश्चन पूछेगा व्हाई वी नीड स्टार्टर, हम स्टार्टर क्यों यूज करते हैं। जल्दी से बताओ हम स्टार्टर जो है वो क्यों यूज करते हैं। आपको एग्जामिनर पूछेगा question why we need starter, why we need starter जो है हम क्यों यूज करते हैं। तो आंसर हमारे पास में क्या होगा, अभी अगर आप देखोगे तो ये रोटर का सर्किट है ना, इस रोटर के सर्किट के अकॉर्डिंग आपको आंसर मिल जाएगा कि हमें स्टार्टर यहां पर क्यों यूज करना पड़ रहा है।
ये हमारे पास में क्या होगा, ये एक्चुअली सर्किट है, यहाँ रोटर का करंट I2 है, रोटर का ईएमएफ E2 है, ये R2 है, ये JX2 है और ये हमारा लोड है, ये हमारा लोड है। तो अगर मैं बात करूं रोटर करंट के बारे में तो वो होगा रोटर का वोल्टेज डिवाइड बाय रोटर का रेजिस्टेंस होगा, रोटर का रिएक्टेंस होगा और लोड रेजिस्टेंस होगा। बट स्टार्टिंग की मैं बात कर रहा हूं तो ड्यूरिंग स्टार्टिंग में हमारा लोड, मैंने अभी आपको बताया था, शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव करता है, करंट ज्यादा फ्लो होता है, उस करंट को लिमिट करने के लिए हम क्या करते हैं, हम स्टार्टर यूज करते हैं। तो यहां पर लिखना next point, to limit the starting current, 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 starter is used, starter is used. तो हम स्टार्टर यहां पर क्या करते हैं, यूज करते हैं। ये हमारे पास में इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा। अब टाइप्स ऑफ स्टार्टर की अगर हम बात करें तो यहां पर हमारे पास में होगा, एक तो होगा पहला मेथड। अगर हम मेथड्स की बात करें तो मेथड्स कौन कौन से होंगे, फर्स्ट मेथड हमारे पास में रहेगा डीओएल स्टार्टिंग, पहला होगा हमारे पास में डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टिंग, ये हमारे पास में क्या होगा, डीओएल स्टार्टिंग मेथड होगा। दूसरा हमारे पास में होगा star delta starting, star delta starting. Next हमारे पास में क्या होगा, स्टार डेल्टा स्टार्टिंग। नेक्स्ट अगर हम बात करें थर्ड पॉइंट पर तो थर्ड हमारे पास में क्या होगा, auto transformer starting, auto transformer starting, auto transformer starting. Next हमारे पास में होगा fourth stator resistance, stator, stator resistance starting, stator resistance starting, stator resistance starting. और लास्ट हमारे पास में क्या होगा, रोटर रेजिस्टेंस स्टार्टिंग। लास्ट हमारे पास में क्या होगा, rotor resistance starting, rotor resistance starting. चलिए, तो पहला क्वेश्चन आपसे यहां पर क्या पूछेगा, पहला क्वेश्चन आपसे ये पूछेगा, आपको वन टू थ्री फोर फाइव की फॉर्मेट में आंसर बताना है। पहला क्वेश्चन आपसे पूछेगा इनमें से कौन सा ऐसा मेथड जो है वो only slip ring induction motor के लिए ही अप्लाई कर सकते हैं। इनमें से ऐसा कौन सा मेथड जो है वो only slip ring induction motor के लिए ही एप्लीकेबल होता है, स्क्वायरल केज induction motor के लिए एप्लीकेबल नहीं होता है। क्या आंसर होगा? स्क्वायरल केज induction motor के लिए एप्लीकेबल नहीं होगा, only slip ring induction motor के लिए एप्लीकेबल होगा। तो आपका आंसर क्या होगा, ध्यान रखना, आपका आंसर क्या होगा, आपका आंसर होगा रोटर रेजिस्टेंस स्टार्टिंग। क्योंकि अभी मैंने आपको बताया था आज की क्लास में कि रोटर में कोई रेजिस्टेंस नहीं होता है, एक्चुअली वहां रोटर में वाइंडिंग ही नहीं होती है, रोटर में वहां पर कोई टर्मिनल ही नहीं होते हैं, तो हम रोटर का रेजिस्टेंस वहां पर चेंज कर ही नहीं सकते हैं और रोटर रेजिस्टेंस स्टार्टिंग में हम रोटर का रेजिस्टेंस बढ़ाते हैं। ठीक है, तो यहां ध्यान रखना ओनली किसके लिए होगा, ध्यान रखना Only for slip ring induction motor. ये ध्यान रखना, स्लिप रिंग induction motor के लिए ही एप्लीकेबल होगा, स्क्वायरल केज induction motor के लिए एप्लीकेबल नहीं होगा। अगले पॉइंट पर बात करते हैं, आपको एग्जामिनर ये पूछेगा इनमें से कि कौन कौन से method reduced voltage starting method होते हैं। आपको एग्जामिनर ये पांचों नाम दे देगा, आपसे पूछेगा इन सभी में से रिड्यूस्ड वोल्टेज स्टार्टिंग मेथड कौन कौन से हैं। जल्दी से आंसर बताएंगे 1 2 3 4 5 की फॉर्मेट में। 1 2 3 4 5 की फॉर्मेट में आप बताओ कि इनमें से रिड्यूस्ड वोल्टेज स्टार्टिंग मेथड जो है वो कौन से हैं जिसमें हम वोल्टेज को रिड्यूस करते हैं। रिड्यूस्ड वोल्टेज स्टार्टिंग मेथड कौन कौन से हैं? 1 2 3 4 5 ऐसे ही आप जो है वो कमेंट करके बताएंगे। 2 3 और 5, 2 3 5, 2 3 5 क्यों बोल रहे हो यार? यहां पर देखो, इधर मैंने क्या बोला, हम इस मेथड में रोटर रेजिस्टेंस स्टार्टिंग में हम सिर्फ रोटर का रेजिस्टेंस बढ़ाते हैं और करंट को कम करते हैं। ये काम करते हैं हम रोटर रेजिस्टेंस स्टार्टिंग में, हम यहाँ के वोल्टेज को कम नहीं करते हैं ना, E2 को कम नहीं करते हैं। ये कहने का मतलब है मेरा रिड्यूस्ड वोल्टेज स्टार्टिंग का मतलब ये है कि हम वोल्टेज को किसमें रिड्यूस करते हैं, E2 को किसमें रिड्यूस करते हैं, इसमें नहीं करते हैं। ये जो तीनों मेथड हैं, ये ध्यान रखना, ये तीनों मेथड हैं reduced voltage starting method. 2 3 4 reduced voltage starting method होते हैं। रिड्यूस्ड वोल्टेज स्टार्टिंग मेथड जो है वो ध्यान रखना, ये तीनों ही होंगे। 2 3 4 करेक्ट आंसर है। 5 में रिड्यूस्ड वोल्टेज नहीं होता है, मैं फिर से बोल रहा हूं, 5 में नाम से पता लग रहा है कि रोटर रेजिस्टेंस स्टार्टिंग का मतलब रोटर का रेजिस्टेंस हम बढ़ाएंगे। डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टिंग मेथड में रिड्यूस वोल्टेज स्टार्टिंग मेथड नहीं होता है, हम यहां पर डायरेक्टली हमारी मोटर को सप्लाई लाइन से कनेक्ट करते हैं ना, तो यहां पर रिड्यूस वोल्टेज स्टार्टिंग मेथड नहीं होता है। तो ये सारे पॉइंट आपको याद रखने हैं। अब हम बात करते हैं वन बाय वन। तो देखो यहां पर कुछ फॉर्मूले हैं। पहला मैं बात कर रहा हूं किसके अंदर, डीओएल मेथड के अंदर। डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टिंग मेथड में डीओएल मेथड के अंदर जो है हमारे पास में पूछेगा बताओ starting torque divide by full load torque का रेशियो कितना होता है, तो वो हमारा फॉर्मूला होगा I starting divide by I full load square into S of full load जो है वो हमारे पास में होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टार डेल्टा स्टार्टिंग के अंदर, स्टार डेल्टा स्टार्टिंग के अंदर जल्दी से बताओ, स्टार डेल्टा स्टार्टिंग के अंदर starting torque divide by full load torque का रेशियो कितना होता है, तो यहां पर आ जाएगा 1/3 आता है हमारे पास में, और यहां आएगा I starting divide by I full load का square into S of full load होगा। तो ये हमारे पास में होगा। यहां पर 1/3 नहीं आता, यहां 1/3 आएगा। ये फॉर्मूला याद रखना है। अगर मैं बात करूं स्टार डेल्टा स्टार्टिंग के अंदर, तो जल्दी से बताओ यहां पर एक स्विच यूज करते हैं, उस स्विच का नाम क्या है? इसमें स्टार डेल्टा स्टार्टिंग मेथड में हम यहां पर Thank you so much Amarjot. जल्दी जल्दी से बताओ, स्टार डेल्टा स्टार्टिंग मेथड के अंदर जो है हम यहाँ पर एक स्विच यूज करते हैं, उसका नाम होता है TPDT switch, triple pole double through switch, है ना। यहाँ पर ध्यान रखना हम क्या करेंगे, यहाँ पर टीपीडीटी स्विच हम यूज करेंगे, टीपीडीटी स्विच। अब मैं इसका डायग्राम नहीं बना रहा हूं, डायग्राम थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होता है और एग्जाम में नहीं पूछेगा। टीपीडीटी स्विच की फुल फॉर्म होगी हमारे पास में triple pole double through switch, triple pole double through switch, double through switch, double through switch हमारे पास में रहेगा, डबल थ्रू स्विच हमारे पास में आएगा, टीपीडीटी स्विच हमारे पास में रहेगा। नेक्स्ट इसके बाद में क्या होगा, अगर हम अगले पॉइंट पर बात करें, आपको एग्जामिनर यहां पर पूछेगा कि बताओ स्टार डेल्टा स्टार्टिंग के अंदर जो है स्टार्टिंग करंट, किसमें ध्यान रखना, स्टार डेल्टा के अंदर जो है करंट हमारे पास में है, स्टार्टिंग करंट जो मैं बात कर रहा हूं डीओएल के कंपैरिजन में कितना होता है, जल्दी से बताओ डीओएल मेथड के कंपैरिजन में कितना होता है, ये एग्जामिनर क्वेश्चन पूछेगा। आपसे बोल दिया जाएगा स्टार डेल्टा स्टार्टिंग में जो स्टार्टिंग करंट होता है और डीओएल मेथड में जो स्टार्टिंग करंट होता है उनका रेशियो कितना होता है, क्या आंसर लगाओगे? Triple pole double through switch, correct answer है। डीओएल को हम 5 एचपी तक यूज करते हैं, करेक्ट आंसर है। चलिए जल्दी से बताओ आगे का कंडीशन, आगे की कंडीशन आप बताएंगे जल्दी से, क्या आंसर होगा? वन थर्ड। चलिए बाय डिफॉल्ट ध्यान रखना वन थर्ड लगाना है जब तक वन थर्ड ऑप्शन में हो, लेकिन ये ध्यान रखना ये किसका रेशियो होता है, ये लाइन करंट का रेशियो होता है, ये लाइन करंट का रेशियो होता है। अगर मान लो एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन उसकी मर्जी हुई वो लाइन करंट नहीं पूछना चाह रहा है, तो वो यहां पर फेज करंट का रेशियो पूछ सकता है। अगर वो स्पेशली मेंशन करे फेज करंट तो आप यहां पर आंसर लगाएंगे वन बाई रूट थ्री। क्या बोला मैंने? अगर वो कुछ नहीं बोलेगा या लाइन करंट बोलेगा तो हमें आंसर वन थ-, वन थर्ड लगाना है अगर ऑप्शन में दे रखा है। और अगर फेज करंट बोलता है स्पेशली तो हमारे पास में वन बाई रूट थ्री आंसर होगा। तो दो रिजल्ट होते हैं यहाँ पर, बुक्स में आपको ये एक ही रिजल्ट मिलेगा, बुक्स में आपको ये वन थर्ड वाला ही मिलेगा, लेकिन एग्जाम में वन बाई रूट थ्री वाला क्वेश्चन भी एग्जाम में आया हुआ है। ठीक है, तो ध्यान रखना फेज करंट या लाइन करंट किसका पूछ रहा है उसका अकॉर्डिंग आपको आंसर जो है वो बताना है। नेक्स्ट, इसके बाद में बढ़ते हैं हम अगले पॉइंट पर। नेक्स्ट हमारे पास में होगा auto transformer starting method. Next heading लिखेंगे auto transformer, auto transformer starting method, ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टिंग मेथड की अगर हम बात करें तो हम यहाँ पर क्या यूज करेंगे, एक ऑटो ट्रांसफार्मर हम यूज करेंगे और इसमें सिर्फ आपको फॉर्मूला बताना है। Starting torque divide by full load torque का रेशियो जो है वो क्या होता है, वो होता है X square into I starting divide by I full load square into हमारे पास में क्या होगा, S of full load into क्या होगा, एस ऑफ फुल लोड हमारे पास में होगा। एस मतलब क्या है, स्लिप है, किसकी है, फुल लोड की स्लिप है। अच्छा आप मुझे बताओ, आपसे पूछेगा कि मोस्ट एक्सपेंसिव मेथड कौन सा है? हाँ टॉर्क का ही तो, सॉरी करंट का रेशियो, करंट लिखो यहाँ पर, टॉर्क नहीं, करंट करो, करंट करो, टॉर्क का रेशियो तो ऊपर लिख दिया हमने, करंट है ना, करंट सही, इसको थोड़ा सा चेंज करना, करंट करो, बोल में करंट राउंड लिखा हुआ है। ऐसी एरर को क्या बोलते हैं जल्दी से बताओ, मेजरमेंट में बोलते कुछ हैं लिखते कुछ एरर हैं, तो इस टाइप की एरर को क्या बोला जाता है? और ये जो एरर है वो आपको बहुत कम से कम करनी है एग्जाम में, है ना। कौन सी एरर है उसको हम बोलते हैं ग्रॉस एरर, ठीक है। ग्रॉस एरर जो है आपको बहुत कम से कम करना है एग्जाम में, इस चीज का ध्यान रखना है। तो ये हमारे पास में क्या होगा, starting torque divide by full load torque का रेशियो होगा। अगर आपसे पूछे कि मोस्ट एक्सपेंसिव मेथड, तो यही होगा हमारे पास में ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टिंग। तो यहां पर आप लिखना है इसके अंदर most expensive method, most expensive method वो हमारे पास में क्या होगा, यही होगा। लेकिन अगर आपको एग्जामिनर ये पूछे कि बताओ मोस्ट वाइडली यूज्ड मेथड कौन सा है, तो आप आंसर बताओगे स्टार डेल्टा स्टार्टिंग, है ना। तो ये हमारे पास में क्या होगा, ध्यान रखना, इधर लिख देना most widely used method, mostly used method, mostly used method हमारे पास में होगा, सबसे ज्यादा हम इसको यूज करेंगे, ठीक है, सबसे ज्यादा हम इसको यूज करेंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें इसके बाद में, आपको एग्जामिनर ये पूछेगा ये यहां पर जो एक्स है वो क्या होता है, ध्यान रखना, एक्स यहां पर होता है ऑटो ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो। क्या होता है ध्यान रखना, auto transformation, transformation ratio, auto transformation ratio, या फिर इसी का एक वर्ड यूज करेगा वो परसेंटेज टेपिंग। क्या बोलेगा, परसेंटेज टेपिंग। तो आपको एग्जामिनर क्वेश्चन ऐसा पूछेगा कि ऑटो ट्रांसफार्मर में टेपिंग कितने परसेंट प्रोवाइड कराएं कि इसका जो स्टार्टिंग टॉर्क और फुल लोड टॉर्क का जो रेशियो है वो स्टार डेल्टा के बराबर हो। जल्दी से बताओ, क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा है कि हम यहां पर ध्यान रखना, क्या बोला मैंने, हम यहां पर स्टार्टिंग टॉर्क और एक्स की वैल्यू हम क्या रखें कि हमारे पास में जो टॉर्क है वो इसके बराबर हो, टॉर्क का रेशियो। क्या आंसर होगा? तो ये दोनों बराबर है अगर हमारे पास में करना है तो ये हमारे पास में क्या होगा, ये एक्स स्क्वायर जो है वो वन बाई थ्री के बराबर हो जाए तो, तो पॉसिबल है ना। तो यहां पर अगर हम बात करें तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू वन बाई थ्री होनी चाहिए, मतलब एक्स की वैल्यू वन बाई रूट थ्री होनी चाहिए, जिसकी वैल्यू होती है पॉइंट फाइव सेवन सेवन। अगर मैं परसेंटेज में बात करूंगा एक्स की वैल्यू तो 57.7% अगर हम टेपिंग प्रोवाइड कराएं तो यहां का टॉर्क का रेशियो जो है वो किसके बराबर होगा, इसके टॉर्क के बराबर होगा। तो ध्यान रखना इस कंडीशन पर starting torque divide by full load torque किसमें, ऑटो ट्रांसफार्मर के अंदर जो होगा वो इक्वल होगा किसके, starting torque, starting torque divide by full load torque किसके बताओ, स्टार डेल्टा के। तो ये क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा, एग्जामिनर पूछेगा, इस कंडीशन पर होगा। 57.7% टैपिंग हम प्रोवाइड करेंगे, करेक्ट आंसर है ना। चलिए सभी का एकदम करेक्ट आंसर है। इसके बाद में बढ़ते हैं हम अगले पॉइंट पर। तो यहां से आपको ये वाला जो फॉर्मूला है ना, ध्यान रखना, ये जो फॉर्मूला है ये सेम फॉर्मूला आप किसमें लगा देना, स्टेटर रेजिस्टेंस स्टार्टिंग के अंदर। स्टेटर रेजिस्टेंस में भी यही होता है ना, तो हम यही फॉर्मूला लिख देते हैं, वो कभी पूछेगा नहीं। अगर आपसे पूछ ले कभी स्टेटर रेजिस्टेंस स्टार्टिंग के बारे में, stator resistance, stator resistance starting के बारे में आपसे पूछेगा, स्टेटर रेजिस्टेंस स्टार्टिंग मेथड के बारे में अगर आपसे पूछ लिया जाए तो हमारे पास में आंसर क्या होगा, starting torque divide by full load torque का जो रेशियो होगा वो हमारे पास में कितना होगा, तो ध्यान रखना वो हमारे पास में सेम फॉर्मूला होगा, I starting divide by I full load square into S of full load. लेकिन यहां पर ध्यान रखना एक्स यहां पर क्या होता है, ड्रॉप, तो मैंने बोला कभी नहीं पूछेगा, अगर आपको पूछ ले तो आप ये लगा देना। बट बढ़ते हैं अगला वाला जो है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अगला वाला जो है वो रोटर रेजिस्टेंस स्टार्टिंग है, rotor resistance starting, rotor resistance starting. तो ये मैं बता चुका हूं कि ऑलरेडी हम इसमें क्या करते हैं, हम इसमें स्लिप रिंग induction motor में ही यूज करते हैं। पहला तो ध्यान रखना किसके लिए होगा, पहला लिखना यहां पर only for, only for slip ring induction motor, slip ring induction motor के लिए होगा, स्क्वायरल केज के लिए नहीं होगा। Not a reduced voltage starting, not a reduced voltage starting, reduced voltage starting, voltage starting, इसको आप यहां से समझ सकते हो ना। हम क्या करते हैं ड्यूरिंग स्टार्टिंग में, इस डायग्राम से आप समझ लो, इस डायग्राम से आप समझ लो कि ड्यूरिंग स्टार्टिंग में हम क्या करते हैं, बहुत पढ़ लिया यार अपन ने, चलो यहां पर आओ, है ना। तो देखो ड्यूरिंग स्टार्टिंग में हम क्या करते हैं, ड्यूरिंग स्टार्टिंग में हम ये एक्सटर्नल रेजिस्टेंस को रोटर में कनेक्ट करते हैं ना। ड्यूरिंग स्टार्टिंग में हम रोटर रेजिस्टेंस को यहां पर कनेक्ट करते हैं, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस कनेक्ट करते हैं, उससे रोटर का रेजिस्टेंस हमारा बढ़ जाता है, उससे करंट लिमिट हो जाता है। और जैसे ही रनिंग कंडीशन पर मोटर जाती है, इसको हम यहां से हटाकर हम इसको शॉर्ट कर देते हैं। एग्जाम में एग्जामिनर पूछता है कि रनिंग कंडीशन पर रोटर वाइंडिंग को शॉर्ट सर्किट किसकी हेल्प से किया जाता है, क्या आंसर होगा जल्दी से बताओ। शॉर्ट सर्किट हम किसकी हेल्प से करते हैं, रनिंग कंडीशन में हम शॉर्ट सर्किट किसकी हेल्प से करते हैं, क्या आंसर होगा बताओ, क्या आंसर होगा। इलेक्ट्रिकल इंजीनियर का करेक्ट आंसर आया कि सर मेटल कॉलर अरेंजमेंट जो है वो हम यूज करेंगे, करेक्ट आंसर है ना। तो यहां पर लिख देना एट रनिंग कंडीशन, यहां पर इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख देना, कहां पर ध्यान रखना, at running condition, at running condition metal collar arrangement, metal collar arrangement, metal collar arrangement, arrangement is used, is used to short circuit, to short या for short circuit, for short circuit rotor winding. Rotor winding को शॉर्ट सर्किट करने के लिए हम यहाँ पर मेटल कॉलर अरेंजमेंट हम यूज करते हैं। चलिए, तो मोटर बना ली है, स्टार्ट कर ली है, अब बताओ क्या करें, जल्दी से बताओ। मोटर बन गई है, टेस्टिंग हो गई है, हमने स्टार्ट भी कर दिया है, अब बताओ स्टार्ट करने के बाद में क्या करें, जल्दी से रिप्लाई करेंगे। थ्री फेज मोटर जो है हमने बना ली है, सब काम कर लिया है, स्टार्ट कर रहे हैं, अब बताओ क्या करना है। Electrical engineer बोल रहे हैं ब्रेक लगाते हैं, क्रिश भी बोल रहे हैं सर रोक दो। अरे यार सोचो आप, जस्ट फिर से प्रैक्टिकल सिचुएशन एज्यूम करो, और ऐसा मत करना है ना, ये वाला जो सिचुएशन मैं बोल रहा हूं ये उस पड़ोसी के सामने मत करना जो पड़ोसी आपकी जॉब का इंतजार कर रहा है कि जैसे आपकी जॉब लगेगी और आपके घर पर रिश्ता लेकर आएगा। ठीक है, मान लो ये पड़ोसी का घर है, ठीक है, आपने पता है क्या किया, आपने क्या किया, अपनी बाइक जो थी, इसको बाइक समझना है ना प्रैक्टिकली, आपने अपनी बाइक जो है वो स्टार्ट की, ठीक है, आपने स्टार्ट की और स्टार्ट करने के बाद में आपने क्या कर दिया, जैसे बाइक की चाबी घुमाई, स्टार्ट की और फिर उसके बाद में बैठे बैठे ब्रेक लगा रहे हो। ठीक है, बताओ ब्रेक लगाओगे अच्छा लगेगा ऐसा कुछ? भाई वो रिश्ता ही लेके नहीं आएगा, है ना। तो इस चीज का ध्यान रखना है कि वहाँ नहीं करना, अपने घर में कर लो, कोई दिक्कत नहीं। आप खुद ही फिर हंस लेना अकेले बैठे बैठे कि यार देखो मैं कितना अच्छा काम कर रहा हूँ। अगर हमने मोटर बनाई है, हमने स्टार्ट की है तो चलाएँगे यार थोड़ी देर तो, है ना। बाइक अगर आप स्टार्ट करोगे, चलाओगे ना थोड़ी देर, थोड़ी देर कभी साठ की स्पीड पर ले जाओगे, कभी पचास की स्पीड पर लाओगे, स्पीड कंट्रोल करोगे उसकी, है ना। तो अगर हमने मोटर भी बनाई है और हमने स्टार्ट की है तो हम स्पीड कंट्रोल जरूर करेंगे ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आगे। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास में होगा speed control of induction motor. चलिए नेक्स्ट हेडिंग लिखो, speed control of induction motor, speed control of induction motor. तो अब हमें क्या करना होगा, हमें स्पीड कंट्रोल करनी होगी induction motor की। स्पीड जो है वो हम कंट्रोल करेंगे। और स्पीड कंट्रोल के कौन-कौन से मेथड होते हैं, तो चलिए अगर हम बात करें, सबसे पहला मेथड हमारे पास में होगा वो होगा सप्लाई वोल्टेज कंट्रोल। सबसे पहला मेथड होगा supply voltage control method, supply voltage control method. Next हमारे पास में क्या होगा, सेकंड जो होगा वो होगा stator resistance control method, stator resistance control method.
resistance control method, control method. Next हमारे पास में होगा V by F control method, V by F control method, control method. इसी को हम फ्रीक्वेंसी कंट्रोल भी बोलते हैं, फ्रीक्वेंसी कंट्रोल। नेक्स्ट हमारे पास में होगा थर्ड, वो होगा fourth, sorry fourth pole changing method. क्या होगा? Pole changing method, pole changing method, pole changing method. Next हमारे पास में आएगा फिफ्थ, वो होगा rotor resistance control method, rotor resistance control method, rotor resistance control method, control method. Next हमारे पास में क्या होगा सिक्स, वो होगा स्लिप या voltage injection method, voltage injection method, voltage injection method. उसी को हम बोलते हैं slip power recovery method, slip power recovery method, recovery method. और उसके बाद में नेक्स्ट हमारे पास में क्या होगा, सेवंथ मेथड में यहां लिख देता हूं, सेवंथ हमारे पास में होगा कैस्केडिंग। तो ये टोटल मिला के हमारे पास में क्या होंगे, सेवन मेथड्स होंगे speed control of induction motor के। चलिए पहला क्वेश्चन हम आते हैं, आपसे पूछेगा इसमें से कौन सा मेथड हम प्रीफर नहीं करते। आपसे पहला क्वेश्चन पूछा जाएगा इनमें से कौन सा मेथड जो है स्पीड कंट्रोल का, ऐसा कौन सा मेथड जो है वो जनरली हम यूज नहीं करते हैं। चार ऑप्शन इन्हीं में से दिए जाएंगे, बताओ कौन सा यूज नहीं करते। मैंने आपको सेवन ऑप्शन दिए, कौन सा यूज नहीं करते, कौन सा यूज नहीं करते हैं। तो इसके अंदर हम कौन सा यूज नहीं करते हैं, ध्यान रखना, हम सेकंड वाला जो मेथड है, सेकंड वाला जो मेथड है वो हम प्रीफर नहीं करते हैं। क्या बोला मैंने, सेकंड जो मेथड है वो हम प्रीफर नहीं करते हैं, स्टेटर रेजिस्टेंस कंट्रोल मेथड। ध्यान रखना, इसके आगे लिख देना we will not prefer, we will not use, we will not use. हम कर सकते हैं लेकिन करते नहीं है, ध्यान रखना, we will not use this method, है ना, इसको हम यूज नहीं करते हैं। क्यों यूज नहीं करते हैं, रीजन बताओगे आप मुझे? इस मेथड को हम यूज क्यों नहीं करते हैं? सेकंड मेथड सही आंसर है आपका, लेकिन क्यों यूज नहीं करते हैं, कारण, रीजन भी आप ही को बताना है। जल्दी से बताओ उसका रीजन क्या होगा। तो यहां पर क्या होता है कि रेजिस्टेंस लगाते हैं स्टेटर में और यहां पर करंट बहुत ज्यादा प्रोड्यूस होता है, बहुत ज्यादा हीट प्रोड्यूस होती है, टेम्परेचर राइज होता है, वो हमारी वाइंडिंग को डैमेज कर सकता है ना। तो हाई टेम्परेचर राइज की वजह से हम इस मेथड को ध्यान रखना प्रीफर नहीं करते हैं। किसको ध्यान रखना, इस वाले मेथड को हम प्रीफर नहीं करते हैं। नेक्स्ट ये ध्यान रखना, ये फाइव, सिक्स और सेवन, ये तीनों मेथड जो हैं ये ओनली किसके लिए एप्लीकेबल है, जल्दी से बताओ। स्क्वायरल केज या स्लिप रिंग मैं बात कर रहा हूं, कौन सा, फाइव, सिक्स और सेवन जो मेथड है वो ओनली किसके लिए एप्लीकेबल होता है, क्या आंसर होगा?
नहीं, फोर्थ बोल नहीं सकते, फोर्थ को हम यूज करते हैं, पोल चेंजिंग मेथड यूज किया जाता है ना, यूज किया जाता है। <coughs> फाइव, सिक्स और सेवन, ये जो तीनों मेथड है वो हम किसके लिए यूज मतलब करते हैं ओनली। तो ये ध्यान रखना, फाइव, सिक्स और सेवन जो है ओनली किसके लिए यूज किया जाता है, सिर्फ स्लिप रिंग Induction Motor के लिए ही हम इसको यूज करते हैं। किसके लिए? स्लिप रिंग Induction Motor के लिए ही यूज किया जाता है। तो ये चीजें आपको सभी को समझ में आ गई होगी। तो देखो अभी आपको पता है कि थोड़ी देर बाद वापस से एक सेशन है दस बजे, और उसको जरूर देख लेना, क्योंकि मैं बहुत सारे ऐसे पॉइंट बताने वाला हूं जो हो सकता है मैं भी आप लोगों ने ध्यान नहीं रखा हूं, क्योंकि पूरे साल आप मेहनत कर रहे हो तो कुछ छोटी सी मिस्टेक की वजह से आपका फॉर्म में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो अब हम इसके आगे कल स्पीड कंट्रोल करेंगे, फिर ब्रेक लगाएंगे, फिर कॉगिंग क्रॉलिंग करेंगे, deep bar double cage, three phase खत्म हो जाएगा, फिर सिंगल फेज स्टार्ट करेंगे ना। तो हम अभी के सेशन को यहीं पर स्टॉप करते हैं, इसके आगे हम कल मिलेंगे। और होप सो आपका लगभग ये sixty seventy percent single three phase induction motor जो है वो हमने रिवाइज कर लिया है। तो होप सो आपको अच्छा लगा होगा। और कल जो है आप डेफिनेटली दोस्त दोस्त ना रहा वाली कहानी नहीं होगी, दोस्तों को भी हल्ला होना चाहिए मोहल्ले में, है ना। चलिए तो इसके आगे अपन मिलते हैं, क्लियर? चलिए तो मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा अभी आपको ग्रुप के अंदर, है ना। चलिए तो इसके आगे अपन मिलते हैं कल सेम टाइम पर, तब तक के लिए thank you, thank you so much.